सो, जैसे गाइस आप लोगों ने लास्ट एपिसोड के अंदर देख लिया था मोयो क्योंगयांग फाइनली अपना ब्रेक थ्रू कर चुका था। वही लू फैंग को भी अपना एक खुद का पाथ मिल चुका था जिसके ऊपर वो फाइनली चल के अपने आप को और ज़्यादा पावरफुल बना सकता था। अब आगे सीन शिफ्ट होता है हम लोग को स्टार टावर का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो लू फैंग होता है वो क्रॉस लेग करके बैठा हुआ था। सडनली हमें एक लाइट की बीम देखने के लिए मिलती है जो कि एक टाइनी ब्लैक एक्टोहाइड्रॉन के अंदर चेंज हो जाती है। ऑक्टोहाइड्रॉन का इस एक शेप होता है जो कि दिखने में कुछ कुछ सर्कल जैसा ही होता है, लेकिन इसके कुछ मिला के आठ साइड्स होती है। एंड ये जो ऑक्टाहेड्रॉन शेप बना था ये एक्चुअल में सेकंड चॉस क्रीचर से बना हुआ था, जिसे कि आप लोगों को पहले से पता होगा कि जो लू फैंग है उसने अपने स्टार टावर के अंदर कुल मिला के छह तरीके के चॉस लेवल के क्रीचर्स रखे हैं। एंड ये सारे क्रीचर्स लू फैंग को र्यून्स ऑफ चॉस के अंदर मिले थे। एंड पहले क्रीचर को स्टडी करके ऑलरेडी लू फैंग ने काफी ज़्यादा पावरफुल मूव क्रिएट कर लिया था। वही जब लू फैंग दूसरे क्रीचर को स्टडी कर रहा था तो जिस तरीके से पहले वाला क्रीचर था उसकी बॉडी काफी सारे वाटर ड्रॉपलेट से मिलके बनी हुई थी, वैसे ये जो दूसरा क्रीचर था इसकी बॉडी काफी सारे ऑक्टाहेड्रॉन से मिलके बनी हुई थी। लेकिन लगभग लगभग इन लोगों का स्ट्रक्चर सेम था, मतलब बस शेप चेंज हुआ था, लेकिन इनकी जो प्रॉपर्टीज थी वो पूरी तरीके से सेम थी। लू फैंग इन सब चीज़ों के साथ खेल रहा था। कुछ ही टाइम के बाद वो 180 बिलियन ब्लैक ऑक्टाहेड्रॉन्स को कम्प्लीटली कंबाइन कर देता है। इन सारी ऑक्टाहेड्रॉन्स को कंबाइन करने के बाद लू फैंग को एक सेंस ऑफ परफेक्शन देखने के लिए मिल सकता था। लू फैंग अपने आप से कहता है कि ये सारे के सारे चॉस लेयर क्रीचर ये सारे के सारे काफी सिमिलर से दिखते हैं, यानी कि अगर ये दिखते अलग भी है तो इनकी प्रॉपर्टी सिमिलर ही है। ये सारे के सारे जो चॉज लेवल क्रिएचर्स है ये चॉज रिलम की पावर्स के साथ ही बॉर्न होते हैं। लेकिन काफी ज्यादा बुरी बात है कि जितने भी चॉज लेवल की क्रिएचर्स है वो सारे के सारे ऑलरेडी बहुत पहले कैप्चर कर लिए गए बड़ी फोर्सेस के द्वारा। जब लू फैंग उन 180 बिलियन ब्लैक ऑक्टाहेड्रॉन्स को कंबाइन कर देता है तो एक डार्क ब्लैक माउंटेन बनता है जो कि काफी ज्यादा स्टेबल और अनशेकेबल था। लू फैंग ने जो पहले अपना अटैक बनाया था उसके कुल मिला के टेन सिल्वर स्वॉर्ड्स को लू फैंग इस ब्लैक ऑक्टाहेड्रॉन माउंटेन के ऊपर मारता है। एंड उसे एक चीज पता चलती है कि यह वाला जो मूव बना है ये एक्चुअली काफी ज्यादा स्टेबल है, because वो जो माउंटेन था वो अपनी जगह से बिल्कुल भी नहीं हिला था, ना वो टूटा था। लू फैंग कहता है एज एक्सपेक्टेड ये वाला जो क्रीचर इसका डिफेंस काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है, इसके बॉडी के जो बिल्डिंग बॉक्स है इसका जो रफनेस है वो एक अलग ही लेवल के ऊपर है। जो पहले वाला क्रिएचर था जिसके अंदर काफी सारे ड्रॉपलेट से मिलकर बना था, इवन थॉट उसकी भी स्टेबिलिटी एंड साथ ही साथ उसका भी डिफेंस काफी अच्छा था। बट पहले वाले क्रिएचर के कंपैरिजन के अंदर अगर इस वाले क्रिएचर को देखा जाए तो इसका डिफेंस पहले वाले से दस गुना ज्यादा पावरफुल था। बट इसका ऑफेंसिव अटैक यानी कि इसके अटैक काफी ज्यादा वीक थे, लेकिन वही जो पहले वाला क्रिएचर था उसका अटैक काफी ज्यादा पावरफुल था, यानी कि वो एक सिल्वर थ्रेड था और उसका जो थ्रेड था वो काफी ज्यादा शार्प था, जिसके कारण उसे ऑफेंसिव के लिए इस्तेमाल किया जा सकता था। एंड उसी से लू फैंग ने उन्हीं वाटर ड्रॉपलेट्स को मिला मिला के लू फैंग ने एक पावरफुल स्वॉर्ड अटैक टेक्निक बनाई थी। एंड इससे मिला मिला के लू फैंग ने एक डिफेंस शील्ड की तरह बना लिया था, यानी कि एक पहाड़ बना लिया था। बट एक पहाड़ को तो वो मैच के अंदर इस्तेमाल कर नहीं सकता, इसलिए लू फैंग के जो ऑक्टाहेड्रॉन शेप्स होते हैं इनको मिला के वो इनसे अपने लिए एक रॉब बना लेता है, यानी कि एक कोट टाइप में कुछ तो भी बना लेता है, जिसके कारण उसकी जो बॉडी है वो एक अलग ही लेवल के प्रोटेक्शन के अंदर जा चुकी थी। एंड साथ ही साथ बाहर की बॉडी को उसकी इन रॉब्स ने कवर करके रखा था, वही अंदर की बॉडी को उसके स्टार टावर ने कंट्रोल करके रखा था। इस तरीके से देखा जाए तो लू फैंग का डिफेंस एक अलग लेवल के ऊपर जा चुका था। लू फैंग इन सब चीज़ों से काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई था। वो अपने आप से कहता है कि मैं अभी इस वक्त काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई हूँ, मुझे लगता है कि मैं जितना ज़्यादा इन चौथ लेवल की क्रीचर्स को स्टडी करूँगा एंड जैसे जैसे मेरी ट्रांसफॉर्मेशन होगी, मेरी सारी जो मेथड्स है वो काफ़ी ज़्यादा परफेक्ट होते जाएंगे। इस तरीके से मैं dozens of hundred of move बना सकता हूँ। लू फैंग अपने विला से बाहर आ चुका था, यानी कि अपने स्टार टावर से बाहर निकल चुका था। जैसे ही लू फैंग स्टार टावर के बाहर आता है, जो मोरुशा होता है वो भागते हुए आता है लू फैंग के पास एंड वो उससे कहता है, मास्टर मास्टर फाइनली फाइनली आप रिट्रीट से बाहर आ गए। लू फैंग स्माइल करते हुए कहता है, ऑफकोर्स थोड़ा सा टाइम लग गया क्योंकि वो जो मैटर था वो इतना ज़्यादा आसान नहीं था। आफ्टर ऑल जितने भी चौथ लेवल के क्रीचर्स थे, इन सारे लोग क्रीचर्स का जो इंटरनल स्ट्रक्चर था वो काफ़ी ज़्यादा डिफरेंट था एंड काफ़ी ज़्यादा अलग था। सबकी लाइफ पीरियड डिफरेंट थी। लू फैंग मुरुशा से कहता है, जाओ और मेरे लिए कुछ खाना अरेंज कराओ, साथ ही साथ थोड़ी बहुत वाइन भी रखना। मुरुशा हाँ के अंदर मुंडी हिला देता है, बट उसके बाद मुरुशा लू फैंग से कहता है, मास्टर मुझे आपसे कुछ कहना है। लू फैंग के हाथों के अंदर एक वाइन का ग्लास था। वाइन पीते पीते लू फैंग उसकी तरफ देखता है और कहता है, बोलो क्या बोलना है। मुरुशा लू फैंग को बताता है कि जो मोयू किंग यांग है फाइनली उसने टेन बेसिक लॉज को कॉम्प्रहेंड कर लिया है, वो true god of void space के ऊपर पहुंच चुका है लॉ लीनिएज के थ्रू। जैसे ही लू फैंग ये चीज सुनता है उसके फेस पे भी एक स्माइल आ जाती है और वो कहता है, फाइनली फाइनली इस बंदे ने कर दिखाया। आफ्टर ऑल उसे तुम्हारी पर्सनल गाइडेंस मिल रही थी, उसे ब्रेक थ्रू तो करना ही था, लेकिन उसने काफी ज़्यादा वक्त ले लिया ब्रेक थ्रू करने में। इसका मतलब जो मोयू किंग यांग का कॉम्प्रहेंशन है वो इतना ज़्यादा अच्छा नहीं है, यानी कि उसका टैलेंट काफी ज़्यादा कमजोर है। मुरुशा कहता है, ऐसी बात नहीं है कि उसका जो लेवल है वो ज़्यादा हाई नहीं है, बस बात इतनी है कि उसका कॉम्प्रहेंशन काफ़ी ज़्यादा पुअर है। यानी कि ये ऐसी बात हो जाती है कि कोई मेहनत ऐसा है जो मेहनत तो काफ़ी ज़्यादा करता है लेकिन स्टिल उसके बाद भी उसको वैसे रिजल्ट्स नहीं मिलते क्योंकि वो इतना ज़्यादा टैलेंटेड नहीं है। फिर मुरुशा लू फैंग से कहता है, मास्टर अगर उस बंदे को आपसे कंपेयर किया जाए तो वो पूरी तरीके से एक कचड़ा है। जैसे कि मैंने आप लोगों को पहले भी बताया था कि मुरुशा है वो सभी लोगों को लू फैंग के साथ ही कंपेयर करता है। डी वन जब वो अपने आप को भी लू फैंग के साथ कंपेयर कर रहा है तो अभी उसे काफ़ी ज़्यादा प्रेशर फील हो रहा है। बट जो लू फैंग होता है वो स्माइल करते हुए कहता है, वो बंदा वो बच्चा वो ऑलरेडी काफ़ी अच्छा कर रहा है। मुरुशा लू फैंग से पूछता है, मास्टर क्या आप उसे सही में अपना डिसाइपल बनाने वाले हो? जैसे कि आपने पहली स्टेटमेंट दी थी कि आपका पहला टेस्ट होगा कि ये बंदा फर्स्ट टेन बेसिक लॉज को कॉम्प्रहेंड करे। जो लू फैंग होता है वो मुरुशा की तरफ देखता है और कहता है, मुझे छुपाने की कोई ज़रूरत नहीं है, मैं जानता हूँ कि तुम भी मोयो किंगयांग को पसंद करते हो एंड तुम उसकी मदद करना चाहते हो। एंड सच्ची बोलूँ तो उसने अपने सारे टेस्ट पास कर लिए, क्योंकि इतने सालों से जो वो हमारे साथ रह रहा था वो भी उसके लिए एक टेस्ट ही था। उसने दिन रात हमारे साथ बिताया, हमें कोई भी धोखा नहीं दिया। इस चीज़ की वजह से मुझे उसके नेचर के बारे में पता चल गया एंड मुझे पता चला कि वो काफ़ी ज़्यादा साफ दिल का है। तीसरा, ये जो मोयो किंगयांग है ये अपनी हदों को काफ़ी अच्छी तरीके से जानता है। इवन टॉट लू फैंग का नेम इतना ज़्यादा पॉपुलर है एंड लू फैंग के बस दो ही सर्वेंट थे, एक मोयो किंगयांग अरे मोरुशा। उसके बाद भी मोयो क्विंगयांग ने कभी भी लू फैंग के नाम का गलत फायदा नहीं उठाया। पूरे के पूरे हुआंग सिटी के अंदर उसे बहुत बड़ा स्टेटस मिल सकता था अगर वो लू फैंग के नाम का इस्तेमाल करता तो, बट उसने ऐसा कभी भी नहीं किया। एंड इस तरीके से मोयो क्विंगयांग ने लू फैंग के कुल मिला के तीनों टेस्ट को पास कर लिया। लू फैंग मुरुशा से कहता है कि ये मोयो क्विंगयांग जब ये फर्स्ट टाइम मेरे से मिलने के लिए आया था, यानी कि जब वो तीनों के तीनों भाई खड़े थे मेरे सामने, उसके अंदर मैंने देखा था कि ये जो लड़का है ये सबसे ज़्यादा डाउन टू अर्थ था। लू फैंग ने तो पहले इन लोगों को बता दिया था कि लू फैंग इन लोगों को कोई भी गाइडेंस नहीं देगा, अपने खुद के मेहनत से कल्टीवेट करना पड़ेगा। बट उसके बाद भी ये जो बच्चा है इसने हार नहीं मानी एंड इसने खुद से मेहनत की। आफ्टर ऑल मैं जानता हूँ कि तुमने उसका काफ़ी ज़्यादा मदद की है। इसलिए इतने सालों के अंदर उसने अपने विल को काफ़ी अच्छी तरीके से टेम्पर्ड किया, उसे कुछ नहीं मिल रहा था यहाँ पे, उसके बाद भी उसने अपने जितनी ड्यूटीज़ थी सारी की सारी ड्यूटी पूरी दिल और जान से निभाई। इवन थॉट वो ये भी जानता था कि हमारे साथ रह के वो कभी भी जिंदा नहीं रह सकता ज़्यादा टाइम तक, बट उसके बाद भी वो हमारे साथ रहा एंड उसने कभी भी गिव अप नहीं किया। एंड मुरुशा बस लू फैंग से इतना ही पूछता है तो मास्टर अभी आप क्या करने वाले हो, क्या आप सही में इसे अपना डिसाइपल बनाने वाले हो? लू फैंग मुरुशा की तरफ देखता है और कहता है कि थर्टी सेंचुरी से ज़्यादा का टाइम हो चुका है एंड वो ऑलरेडी सारे के सारे टेस्ट को पास कर चुका है, बट मुझे ऐसा लगता है कि वो मेरे से ज़्यादा तुमसे ज़्यादा क्लोज है, तो क्यों ना वो तुम्हारा डिसाइपल बने। मुझ पर भरोसा करो, मैं तुम्हारा मास्टर हूँ, मैं तुम्हें कुछ गलत नहीं बताने वाला। लू फैंग मुरुशा से कहता है कि तुम्हारी करंट आइडेंटिटी के अंदर तुम एक super powerful eternal true god हो, जब मैं फ्यूचर के अंदर और ज़्यादा स्ट्रांग हो जाऊंगा तो नेचुरली तुम चौज रिलम के वॉरियर बन जाओगे। मतलब ये ऑलरेडी दोनों के दोनों चौज रिलम के ऊपर थे, लेकिन एक्सटर्नल वर्ल्ड के लिए जो मोरुशा था वो एक super powerful eternal true god था एंड सेम चीज़ लू फैंग के लिए भी आ जाती है। बट जब लू फैंग फ्यूचर के अंदर ज़्यादा पावरफुल बन जाएगा, वो चौज रिलम के अंदर अच्छी खासी अपने जड़े गाड़ लेगा, उसके बाद जब वो अपनी रियल पावर्स को दिखाएगा तो नेचुरली जो मोरुशा है उसका भी लेवल बढ़ ही जाएगा। जो मोरुशा होता है वो अचानक से अपनी मुंडी हिलाते हुए मना कर देता है एंड वो कहता है मास्टर इवन मैं फ्यूचर के अंदर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल ही क्यों ना बन जाऊँ, मैं कितनी भी ज़्यादा पीक के ऊपर क्यों ना चले जाऊँ, बट स्टिल मेरी आइडेंटिटी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं है। बट मास्टर आपकी बात अलग है, इवन आप एशियन कंट्री यांग फैंग के गेस्ट बनने वाले इन फ्यूचर आपका जो स्टेटस और पावर होगी वो काफ़ी ज़्यादा नोबल रहेगी। मुझे लगता है कि आपके आइडेंटिटी के साथ डेफिनेटली इस बंदे को काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट्स मिलेंगे। जब लू फैंग मुरुशा के मुंह से ये सारी चीज़ें सुनता है तो उसके मन के अंदर मुरुशा के लिए एक अलग सी इज्जत बन जाती है कि एक्चुअल में जो मुरुशा है वो मोयो किंगयांग के बारे में इतना कुछ सोचता है। मोयो किंगयांग मुरुशा के काफ़ी ज़्यादा क्लोज था, इसलिए लू फैंग ने उसे ऑफर दिया था कि जो मुरुशा है वो मोयो किंगयांग को अपना डिसाइपल बना सकता है। मुरुशा एक चीज़ काफ़ी अच्छे तरीके से जानता था, जितने फायदे मोयो किंगयांग को लू फैंग का डिसाइपल बन के मिल सकते उतने फायदे शायद से उसे उसका डिसाइपल बन के नहीं मिलेंगे, इसलिए उसने लू फैंग से कहा कि वो उसे ही अपना डिसाइपल बनाए। जब लू फैंग मुरुशा की तरफ थोड़ा अजीब नज़रों से देखने लग जाता है और उसकी तारीफ करने लग जाता है तो जो मुरुशा होता है वो कहता है, अरे मास्टर ऐसी कोई बात नहीं है, वो बंदा एक नंबर का उल्लू का पट्टा है, मैं आपको बता रहा हूँ वो एक नंबर का सर दर्द है, मैं ऑलरेडी उसे थर्टी सेंचुरी से ज़्यादा टाइम पढ़ा चुका हूँ एंड वो शायद से उसके लिए बहुत होना चाहिए, मैं अभी इसकी कोई मदद नहीं कर सकता। जब लू फैंग मुरुशा की ये सारी बातें सुनता है तो वो मन ही मन सोचता है, मुरुशा एट the end एक सेक्टर बीस्ट है जो कि कैटास्ट्रॉफी को रिप्रेजेंट करता है, वो एक्चुअल में डिस्ट्रक्शन के लिए पैदा हुआ है, वो गॉड ऑफ डिस्ट्रक्शन है। बट मुरुशा क्योंकि लू फैंग का सर्वेंट है और लू फैंग ने उसे देव बना के रखा है अपना, इसलिए के कारण जो मुरुशा है उसके बॉडी के अंदर यानी कि उसके जो नेचुरल इमोशंस है वायलेंस वाले, वो सारे के सारे कम्प्लीटली सप्रेस्ड हो चुके हैं। ये वैसी बात हो जाती है कि एक शेर जो कि जंगल के अंदर पूरा का पूरा इस जंगल का राजा होता है, बट जब उसे पाल के रख दिया जाए तो वो एक कुत्ता बन जाता है। सेम चीज़ इस वक्त मुरुशा के साथ हुई थी, भले ही वो कितना ही ज़्यादा पावरफुल क्यों ना हो, लेकिन उसका जो रियल नेचर था वो पूरी तरीके से छुप चुका था। एंड इस चीज़ के लिए जो लू फैंग था उसे मुरुशा के लिए काफ़ी ज़्यादा बुरा लग रहा था। वो एक्चुअल में ऐसा कुछ करना तो नहीं चाहता था, लेकिन लू फैंग की भी एक मजबूरी थी। अगर लू फैंग मुरुशा को अपना स्लेव नहीं बनाता तो शायद से आज पूरा का पूरा ओरिजिनल यूनिवर्स खत्म हो चुका होता। लू फैंग मुरुशा की तरफ देखता और कहता है कि सिंस तुम उसे एक्सेप्ट नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, मैं उसे अपना डिसाइपल एक्सेप्ट करूंगा। ये चीज़ सुन के मुरुशा भी काफी तो खुश हो जाता है एंड वो उसे thanks कहता है। तो मोयो किंग वो एक्चुअल में लू फैंग का फर्स्ट डिसाइपल होने वाला है पूरे के पूरे origin Continent के अंदर। इस चीज़ के लिए एक बहुत बड़ी पार्टी रखवाई जाती है। पार्टी के अंदर Moyo family, general Yu Wu, general Yong and काफ़ी सारे high ranking eternal true gods आते हैं। और यहाँ पे गावाउशी, मॉली फियोन, डाओ रोंग की और बाकी और लोग देखने के लिए मिले थे। यहाँ पे जो मोयू था वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड था। मोयू ब्लैक जेड टाइगर है, मोयो किंग उसका बेटा है। डेफिनेटली वो अपने बेटे के लिए काफ़ी ज़्यादा खुश था कि लॉर्ड लुए ने फाइनली फाइनली मोनो क्यूंग को अपना डिसाइपल एक्सेप्ट कर लिया है। एंड लू फैंग कोई एरा गहरा बंदा नहीं था, पूरी की पूरी हुआंग सिटी के अंदर मोस्ट पावरफुल पर्सन था, वो पूरे के पूरे you continent के अंदर most powerful eternal true god था। अभी वो इटर्नल ट्रू गॉड रहा नहीं था, वो बात अलग है। इस तरीके का जो फॉर्च्यून है वो लोग किस्मत से ही लिख के लाते हैं। लू फैंग का डिसाइपल बनने के बाद मोयो क्यूंग की जो जिंदगी है वो पूरी तरीके से बदल जाएगी। वैसे तो वो सर्वेंट बनने के बाद ही बदल गई थी, लेकिन अभी जब वो उसका डिसाइपल बनेगा तो और ज़्यादा बदल जाएगी। वही हम लोग को यहाँ पे मोयो लाइफ फैंग भी देखने के लिए मिल सकता था, जो कि मोयो फैमिली का एल्डेस्ट ब्रदर था। भी अपने भाई के लिए काफ़ी ज़्यादा खुश था। आफ्टर ऑल यही सेम अपॉर्चुनिटी उसके सामने भी थी, लेकिन उसने गिव अप कर दिया। लेकिन फाइनली उसके भाई ने इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कर दिया एंड फाइनली उसे लू फैंग का डिसाइपल बनने का मौका मिल गया। जो मंगवा टावर की मास्टर होती है वो भी दूर से इस चीज़ को देख रही होती है, वो भी मन ही मन कहती है ये बच्चा, इसे फाइनली ये ओनर प्राप्त हुआ कि वो लॉर्ड लुए का डिसाइपल बन सके। ये सही में बहुत बड़ी बात है, क्योंकि एक्चुअल में जो लॉर्ड लू है वो इजीली किसी को भी अपना सबॉर्डिनेट नहीं चुनते। का बस एक ही सर्वेंट था, वो था लूसा गॉड लॉर्ड, एंड अभी उसका एक डिसाइपल है जो कि मोयो किंगयांग। वही यहाँ पे सब लोग थे, सभी लोगों के सामने जो मोयो किंगयांग होता है वो अपने घुटनों के ऊपर आके लू फैंग को ग्रीट करता है एंड फिर वो कहता है मास्टर मैं आपका काफी ज्यादा शुक्रगुजार हूँ। सीन था ये यहाँ पे सभी लोग देख रहे थे। आफ्टर ऑल लू फैंग कोई ऑर्डिनरी बंदा नहीं था एंड लू फैंग का डिसाइपल बनना एक बहुत बड़ी बात थी। origin Continent के अंदर ये जो मास्टर और डिसाइपल वाला रिलेशनशिप है ये इवन बाप और बेटे के रिलेशनशिप से काफ़ी ज़्यादा एक्सीड कर जाता है। यानी कि खून का रिश्ता भी इन लोगों के लिए इतना ज़्यादा मैटर नहीं करता जितना ज़्यादा मास्टर और डिसाइपल वाला रिलेशनशिप करता है। ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर एक मास्टर और डिसाइपल वाला रिलेशनशिप ऐसा होता है कि एक बार अगर किसी बंदे ने किसी पर्सन को अपना डिसाइपल चूज कर लिया के बाद वो लाइफ टाइम के लिए उसी पर्सन का डिसाइपल बन के रह जाता है। एंड अगर फ्यूचर के अंदर कभी भी उसने अपने मास्टर को धोखा दिया, पूरे के पूरे ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर जितने भी लोग हैं सभी लोग उस बंदे से मुंह मोड़ लेते हैं कि ऐसे बंदे को कौन ही अपने साथ रखना चाहेगा जो अपने मास्टर का नहीं हुआ, क्योंकि इस तरीके के लोग इवन जो भी उसकी मदद करने जाएगा उसकी पीठ पे भी छुरा घोंप सकता है। इसलिए ऐसे लोगों से ओरिजिन कॉन्टिनेंट के अंदर सभी लोग काफी ज्यादा नफरत करते थे। लू फैंग मोयो क्विंगयांग को अपने घुटनों से उठा के अपने साथ में खड़ा करता है। जो मोयो क्विंगयांग होता है वो इस वक्त काफी ज्यादा प्राउड फील कर रहा होता है, उसकी छाती पूरी तरीके से चौड़ी हो चुकी होती है, उसे ऐसा लग रहा था जैसे कि वो सपना देख रहा है। You Wu, you Hong और बाकी सारे लोग आ के लू फैंग को कांग्रेचुलेशन कह रहे थे। वही लू फैंग कहता है ये बच्चा ये अभी भी काफी ज्यादा यंग है, इसे काफी ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत है। वही जो मोयो किंगयांग था वो इस वक्त बस मोरुशा को देख रहा था। अपने मन के अंदर मोयो किंगयांग ने कहीं ना कहीं मोरुशा को अपना टीचर बना लिया था। एंड आफ्टर ऑल मोयो किंगयांग काफी ज्यादा ब्लेस्ड था कि उसे मोरुशा की टीचिंग मिली। मोरुशा ने थर्टी सेंचुरी से ज्यादा इस बंदे के ऊपर काफी ज्यादा टाइम लगाया, बट एट the end वो डिसाइपल बना लू फैंग का। लेकिन आपको पता है कि लू फैंग ने ऑलरेडी मोरुशा को ये चांस दिया था कि वो मोयो किंगयांग को अपना डिसाइपल बनाया, बट मोरुशा ने इस चांस को ड्रॉप कर दिया एंड मोयो किंगयांग के लिए यही ज्यादा अच्छा था कि वो लू फैंग का डिसाइपल बने। इस तरीके से आप सोच सकते हो कि जो मोरुशा है उसका भी दिल कितना ज्यादा साफ है। भले ही मोयो किंगयांग को हमेशा डांटते रहता था, लेकिन वो मोयो किंगयांग के बारे में हमेशा अच्छा सोचता है। भले ही जो लू फैंग है, लू फैंग ने यहाँ पे पार्टी वार्टी अरेंज कराई हो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि बाहर का माहौल पूरी तरीके से नॉर्मल हो चुका हो। लू फैंग अभी भी आर्मी बंकर्स के अंदर ही रह रहा था। हुआंग सिटी के अंदर अभी भी उन दो चौथ स्टेट्स के बीच में फाइट चल रही थी। टाइम इसी तरीके से बीतता है और हम लोगों को जिजियांग हाओ देखने के लिए मिलता है, जो कि काफी सारे पावरफुल लोगों से मिलता है ताकि उसे किसी से मदद मिल सके। लगभग लगभग सभी लोग लियोन हाओ से डरते थे। एंड आफ्टर ऑल जो लियन हाओ था वो चॉज मास्टर्स के अंदर टॉप फाइव चॉज मास्टर्स के अंदर आता था। डेफिनेटली वो पीक का चॉज मास्टर लेवल का वॉरियर था, तो इतने ज्यादा पावरफुल बंदे से कोई भी पंगा नहीं लेना चाहता था, इसलिए कोई भी जिजुआंग हाओ की मदद नहीं कर रहा था। वही सीन शिफ्ट होता है हम लोग को ओरियन कॉन्टिनेंट के अंदर तियानजी आइस फील्ड देखने के लिए मिलती है। ये जो तियानजी आइस फील्ड थी ये काफी ज्यादा वास्ट टेरिटरी थी। अगर आप एशियन फ्लेम विंड कंट्री को भी देखोगे तो ये इसके कंपैरिजन के अंदर भी काफी ज्यादा बड़ी थी। और यहाँ का जो इन्वायरमेंट था वो काफी ज्यादा ठंडा था एंड काफी ज्यादा हार्श था। यहाँ पे जितने भी प्रैक्टिशनर रहते थे वो शायद ही बहुत कम थे, वन परसेंट से भी ज़्यादा कम लोग यहाँ पे रहते थे। इसका मतलब आप समझ सकते हो कि ये जो टियांजी आइस फील्ड है ये किस तरीके की जगह होगी। जो लॉर्ड जियांग होता है उनका एक इनकार्नेशन हम लोग को यहाँ पे देखने के लिए मिलता है। के सामने एक आईसी सिटी थी जिसका नाम था जियोफेंग सिटी। जियोफेंग सिटी असल में देखा जाए तो काफी ज्यादा बड़ी सिटी थी। इस सिटी के अंदर जितने लोग रहते थे वो काफी ज्यादा कम थे। एक्चुअल में यहीं पे ग्रेट से जियोफेंग रहता था।
एंड जिजियांग हाओ को जैसी ये जो न्यूज़ होती है ये मिली थी कि ग्रेट से जियो फैंग फाइनली अपनी रिट्रीट से बाहर आया तो वो तुरंत उसके पास मिलने चला गया था उसे मदद मांगने के लिए। वही इसी टावरिंग सिटी के अंदर हम लोगों को एक बहुत बड़ा सा केव देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे एक इटर्नल ट्रू गॉड लॉर्ड जिजियांग को लेने के लिए आता है। वही जो जिजियांग होता है वो फाइनली उस केव के अंदर एंटर कर जाता है उस इटर्नल ट्रू गॉड के साथ। तो वो थोड़ा सा अंदर जाता है, वो इटर्नल ट्रू गॉड वहाँ से चला जाता है। जिजियांग हाओ अकेला आगे जाता है। फाइनली आगे जाने के बाद उसे एक बर्डली फिगर देखने के लिए मिलता है जिसकी डार्क ब्लू कलर की स्किन थी। जो फैंग जिजियांग हाओ की तरफ देखते हुए कहता है कि मैं बहुत लंबे टाइम से रिट्रीट के अंदर था एंड मैंने सुना कि ब्रदर जिजियांग मेरे से मिलने के लिए आए थे। वही जो जिजियांग होता है वो स्माइल करते हुए कहता है अरे हाँ उस वक्त आप प्रैक्टिस के अंदर थे। जू फैंग कहता है कि देखो मेरे लिए प्रैक्टिस सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट थिंग है। एक्चुअल में ये जो ग्रेट से जियो फैंग था ये एक लोन कल्टीवेटर था एंड इसने किसी भी कंट्री को ज्वाइन नहीं किया था। इसने एक अकेले ने एक बहुत बड़ी जगह को ऑक्यूपाई करके रखा था। ये जो जगह थी ये इतनी ज़्यादा ठंडी जगह पे थी कि यहाँ पे कोई भी दूसरा पर्सन नहीं रहता था, इसलिए इस जगह के लिए कोई लड़ता भी नहीं था। जिस तरीके से जो हुआंग सिटी है वो एक काफ़ी ज़्यादा अच्छी खासी जगह के ऊपर है एंड वहाँ पे काफ़ी सारे प्रैक्टिशनर्स रहते हैं। यहाँ पे ठीक उल्टा है, ये जो जगह ये काफ़ी ज़्यादा हार्श जगह पे है। यहाँ पे इतनी ज़्यादा ठंड होती है कि आधे से ज़्यादा लोग ठंड से ही मर जाएंगे, तो इसलिए यहाँ पे रहने वाले लोगों की भी संख्या काफ़ी ज़्यादा कम है। ऐसी जगह के लिए उसके साथ कोई फाइट भी नहीं करता। सच्ची बोलूँ तो इस बंदे का जो बैकग्राउंड है ये काफ़ी ज़्यादा खतरनाक है। ये जो ग्रेट से जो फैंग है एक्चुअल में ये एक रजिस्टर्ड डिसाइपल था एशियन फ्लेम विंड कंट्री का एंड आप लोगों को पता होगा कि ये एक एशियन क्लैन है। एक्चुअली ये जो एशियन फ्लेम विंड कंट्री है इसके अंदर काफ़ी सारे एलाइट डिसाइपल्स थे पहले एंड उनके बीच में काफ़ी ज़्यादा तगड़ा कॉम्पिटिशन होता था। भाई ये जो जू फैंग था ये जब तक चॉस मास्टर लेवल का था वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था। इवन चॉस मास्टर के पीक तक भी वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था और धीरे धीरे करके उसका जो कल्टीवेशन है वो स्लो होते गया एंड फाइनली धीरे धीरे करके ऐसा उसे लगने लग गया था कि वो किसी से कम्पीट करने के लायक नहीं है, इसलिए उसने फोकट के अंदर एशियन फ्लेम विंड कंट्री का नाम इस्तेमाल करना बंद कर दिया एंड साथ ही साथ वो उस कंट्री से बाहर भी चला गया एंड वो अकेला रहने लग गया। वो अकेला इस वीरान जगह में रहने लग गया जहाँ पे उसने अपनी खुद की एक कंट्री सेटअप की, जहाँ पे अपनी खुद की एक ट्राइब क्रिएट की। इसके अंदर भले कुछ ही लोग रहते थे लेकिन इसलिए सारे के सारे लोग काफी ज़्यादा सुकून से रहते थे। जो जिजियांग होता है वो दारू पीते हुए जो फैंग की तरफ देखते हुए कहता है तुमने ऑलरेडी मेरे बारे में सुना होगा, मैं किस सिचुएशन से होके गुजर रहा हूँ। जो जो फैंग होता है वो जुजियांग हाओ की तरफ देखते हुए स्माइल करते हुए कहता है अरे हाँ मैंने सुना था कि जो मार्किस लिलियन है उसने तुम्हारे ऊपर अटैक कर दिया है वो तुम्हें बुली करने की कोशिश कर रहा है। ये मार्किस लिलियन हाओ ये सही में काफ़ी ज़्यादा क्रूअल है लेकिन ये सही में काफ़ी ज़्यादा पावरफुल भी है। जो जिजियांग होता है वो जिजो फैंग से कहता है कि मुझे नहीं लगता कि मैं उसे रोक पाऊंगा, इसलिए मैं तुम्हारी मदद चाहता हूँ। अगर आप मेरी मदद करने के लिए तैयार हो जाओ तो आप जो भी मुझसे मांगो मैं आपको वो देने के लिए तैयार हूँ। जो जियो फैंग होता है वो पहले वाइन पीता है एंड वाइन पीने के बाद वो कहता है कि देखो तुम शांति से वाइन पियो एंड मेरी बातें सुनो, कोई भी चौज रिलम का वॉरियर तुम्हारी मदद करने के लिए नहीं तैयार होगा पूरे के पूरे यू किंगडम के अंदर, एंड ना तुम्हारी अभी कोई मदद कर रहा है। क्या मैं सही कह रहा हूँ? जियांग हा के अंदर अपनी मुंडे हिलाता है, जिसके बाद जू फेंग कहता है कि पूरे के पूरे यू किंगडम के अंदर शायद ही कुछ ही लोग होंगे जो कि मार्किस को लिटरली टक्कर दे सकते हैं, यानी कि मार्किस लिलियाना को। वैसे भी उस बंदे के पीछे जिन लोगों का हाथ है वो भी काफ़ी ज़्यादा बड़ा बड़ा हाथ है। लोग काफ़ी ज़्यादा मेहनत से चौधरी रिलम के ऊपर पहुंचते हैं, आखिर कोई उस बंदे के साथ फाइट करके अपना भविष्य क्यों बर्बाद करेगा, वो भी तुम्हारे लिए। यहाँ पे सारे के सारे लोग रिसोर्सेज के लिए पागल होते हैं एंड तुम्हारे पास सही में अगर ऐसा कोई रिसोर्स है जिसके लिए वो लोग पागल हो सके तो डेफिनेटली वो लोग तुम्हारी मदद करने के लिए भी तैयार हो जाएंगे। बट क्या सही में तुम्हारे पास ऐसा कोई ट्रेजर है? क्या तुम्हारे पास कोई गॉड किंग वेपन है जिसको, जिसकी लालच देते हुए तुम उन स्ट्रॉन्ग लोगों को बुला सको? मार्किस जिजुआंग ना के अंदर मुंडी हिलाते हुए कहता है, वो कहता है मैं काफ़ी ज़्यादा गरीब हूँ। अल्ट्राउट वो चौदह रिलम का पीक एग्जिस्टेंस था, लेकिन स्टिल वो जानता था कि एक गॉड किंग लेवल का वेपन मिलना कितना ज़्यादा मुश्किल होता है। वही जो जू फैंग होता है वो मार्किस जुजुआंग हाउ से कहता है कि देखो तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है, तुम्हारे हाथ पूरी तरीके से खाली है एंड तुम चाहते हो कि लोग लिलियन हाउ से पंगा ले तुम्हारे लिए बस। क्या तुम सही में पागल हो चुके हो? वो लिलियाना वो एक नंबर का राक्षस है, वो टॉप फाइव चौदह रिलम के मास्टर्स के अंदर आता है। आखिर कोई बिना अपने फायदे के तुम्हारी मदद करने के लिए क्यों ही तैयार होगा? तो एक काम करता है, मैंने सुना है कि तुम्हारा ये जो फाइव डम है काफ़ी ज़्यादा बड़ा है, तुम्हारी मदद करता हूँ तुम्हारे फाइडम को प्रोटेक्ट करने के लिए, बदले में उसके अंदर से जितनी भी कल्टीवेशन रेसिडेंसी फीस आएगी दो लार्ज सिटीज़ की, वो तुम मुझे दे दो, वो भी हमेशा हमेशा के लिए। बाकी एक सिटी को तुम रख सकते हो। क्या तुम इस चीज़ के लिए तैयार हो? जिजियांग थोड़ा सा एम्बेरस सा फील करता है, उसे ऐसा लग रहा था ये सामने वाला बंदा उसे नंगा करने की कोशिश कर रहा है लिटरली। आफ्टर ऑल जो जिजियांग हाउ था उसके पास बस जिजियांग सिटी थी। आफ्टर ऑल एक टॉप चॉज लेवल का वॉरियर भी किसी भी सिटी को इतने आसानी से नहीं कैप्चर कर सकता था। आखिर जो लिलियाना हाउ है वो इतना ज़्यादा पावरफुल होने के बाद भी वो इतने हज़ारों सालों से जिजियांग साहू के साथ फाइट कर रहा है एक सिटी के लिए। जो जिजियांग होता है वो ना के अंदर मुंडी हिला देता है, जिसके बाद जो जियो फैंग होता है वो जिजियांग की तरफ देखते हुए कहता है देखो आफ्टर ऑल ये जो फाइट है फाइव डम के लिए यानी कि किंगडम के लिए, ये टेम्प्रेरी फाइट तो बिल्कुल भी नहीं है, ये एक लॉन्ग टर्म फाइट है। एंड जहाँ तक कि हम लिलियन हाउ के बारे में जानते हैं, वो जो बंदा है वो तुम्हें इतने आसानी से नहीं छोड़ने वाला। एक बार वो अपने दिमाग के अंदर कुछ डिसाइड कर ले तो वो कर ही लेता है। उस बंदे के साथ पंगा लेने का मतलब होगा कि मौत के साथ टक्कर ले रहे हो। एंड यही सबसे बड़ा रीज़न है कि तुम्हारी कोई भी मदद करने के लिए तैयार नहीं है, क्योंकि तुम्हारे हाथ पूरी तरीके से खाली है एंड तुम्हारी मदद करके किसी को कोई भी फायदा नहीं होगा। जो जिजियांग होता है उसे असल में तो लगा था कि उसके असल में काफ़ी सारे दोस्त हैं, बट आज जब सच्ची में उसे अपने दोस्त की जरूरत पड़ रही है तो कोई भी उसकी मदद करने के लिए आगे नहीं आ रहा। वही सीन शिफ्ट होता है एंड हमें हुआंग सिटी के बाहर का सीन देखने के लिए मिलता है। ब्लड कलर फ्लेम्स एक जगह पे कंडेंस होती है एंड वहाँ पे हम लोग को एक इंकार्नेशन देखने के लिए मिलता है लियान हाउ का। जो लियान हाउ होता है वो मनी मन कहता है कि लास्ट जो भी हमारा बैटल हुआ था हुआंग सिटी के अंदर उस बैटल के अंदर जिजियांग को कहीं ना कहीं ये चीज़ रियलाइज हो चुकी है। वो इटरनल ट्रू गॉड लेवल की आर्मी के अंदर हमसे नहीं जीत सकता, चाहे वो कुछ भी कर ले। तो वो हर जगह पे जा जाके अपने फ्रेंड्स को इन्वाइट करने की कोशिश कर रहा है, वो मदद मांगने की कोशिश कर रहा है, बट कोई भी उसकी मदद नहीं करने वाला। आफ्टर ऑल जो लियाना होता उसे अपने इन सारी बातों के ऊपर काफ़ी ज़्यादा घमंड था, क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा पावरफुल था एंड इसे पता था कि इससे निपटने के लिए या फिर इससे भिड़ने के लिए कोई भी दूसरा इटरनल ट्रू गॉड ऐसे ही नहीं आने वाला जब तक उसकी कोई इससे पर्सनल दुश्मनी ना हो। क्योंकि इस बंदे ने हमेशा अपने लाइफ के अंदर काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिवली और काफ़ी ज़्यादा वॉलेंटली एक्ट किया है, जिसके कारण सारी की सारी फोर्सेस इससे डरते थे। कोई भी इटरनल ट्रू गॉड बिना मतलब कि इसके साथ फाइट नहीं करने वाला। लियाना ज़ोर ज़ोर से हंसने लग जाता है एंड वो कहता है कि इवन थॉट अगर वो अपने लिए किसी हेल्पर को भी ढूंढ लेता है उसके बाद भी इस वॉर का जो रिजल्ट है वो डिसाइडेड है, हम ही इस वॉर को जीतने वाले हैं। एक्चुअल में ये जो बंदा था लियान हाओ, ये चाहता तो ये कब का पूरी की पूरी हुआंग सिटी के ऊपर अटैक करके उसे बर्बाद कर सकता था, बट जो दो तीन परसेंट चांसेस थी कि जो जियांग हाओ था वो अपने सपोर्ट के अंदर किसी पावरफुल हेल्पर को लेके आए एंड उस वक्त भी इसे उसके साथ फाइट करनी पड़ती। सो इसलिए ये सोच रहा था कि अभी फाइट करके आर्मी बर्बाद करके कोई मतलब नहीं है, जब वो अपना किसी हेल्पर को लेके आ जाएगा तो आराम से चैन से एक फाइनल फाइट करेंगे। बट अभी कहीं ना कहीं इसे भरोसा हो गया था कि शायद ही उसकी मदद करने के लिए कोई और आएगा। तभी हम लोग को इस लियान हाओ का बेटा देखने के लिए मिलता है। इसकी तरफ देखते हुए जो लियान हाओ होता है वो कहता है क्या तुमने अपने सीनियर ब्रदर और सिस्टर से कांटेक्ट किया, क्या तुमने उन दोनों को कहा कि वो स्नो रिलम एंड वो को लेके आए अपने साथ। वही ये जो बंदा होता है वो हाँ के अंदर मुंडे हिला देता है, जिसके बाद उसके फादर यानी कि लियान हाओ कहता है कि बहुत अच्छे, जब तुम्हारे सीनियर ब्रदर और सिस्टर यहाँ पे आ जाएंगे तो उनके स्वागत के अंदर कोई भी कमी नहीं छूटनी चाहिए एंड उनके आने के बाद फाइनली हम इस वॉर को स्टार्ट करेंगे। लिलियाना इस वक्त काफी ज्यादा अच्छे खासे मूड में था। सीन शिफ्ट होता है, हम लोगों को हुआंग सिटी के अंदर लुयन देखने के लिए मिलता है। जो लुयान था वो लिलियान याओ का ही बेटा था। वो इमीडिएटली अपने बड़े भाई बहन को कांटेक्ट करता है। वही उसके जो सीनियर ब्रदर और सिस्टर होता है वो कहता है कि हमें मास्टर ने पहले ही ऑर्डर दे दिया है, आपको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है, हम जल्दी से जल्दी यहाँ पे पहुंचने वाले हैं। साथ ही हम स्नो रिलम एनवॉय को भी अपने साथ लेके आ रहे हैं। एक्चुअल में ये दोनों के दोनों शायद से लिलियान हाओ के डिसाइपल्स थे एंड यही कारण था कि जो लियो यिन यान था वो इन लोगों को अपना बड़ा भाई और बहन कह रहा था। वही वहाँ पे हम लोगों को एक ब्लैक आर्मर जनरल देखने के लिए मिलता है जो कि लिलियान के पास आता और कहता है यंग मास्टर यान, जिस तरीके से मास्टर ने पहले ही कह दिया है कि ये जो जिजुआंग हाओ है वो ऑलरेडी अपनी हार मान चुका है एंड जल्दी वो अपने घुटने टेक देगा, तो ऐसा लगता है कि ये जो वॉर है ये काफ़ी ज़्यादा स्मूथ जाने वाला है। वही जो यंग मास्टर यान होता है यानी कि लिलियान यान, वो कहता है हाँ हाँ आफ्टर ऑल वो जिजियांग हाओ वो किसी को लेके आएगा मेरे फादर से लड़ने के लिए एंड किसमें इतना दम है जो मेरे फादर के साथ फाइट कर सके। वैसे भी मेरे सीनियर ब्रदर और सिस्टर यहाँ पे जल्दी आ रहे हैं, उनके लिए हमें खाने की तैयारी करनी पड़ेगी। जो ब्लैक जनरल होता है वो थोड़ा सा शौक होता है, खाने की तैयारी ये कोई बड़ा मैटर तो नहीं है। तभी जो लियू जिनयान होता है वो कहता है अरे उल्लू के पट्टे खाना, उनका खाना कोई ऑर्डिनरी खाना नहीं होता। तुरंत वो जो ब्लैक जनरल होता है वो समझ जाता है। लियो यियान इसकी तरफ देखता है और कहता है don't worry, मैं तुम्हारे साथ भी थोड़ा बहुत फूड शेयर करूंगा। इसके बाद वो एक सर्टन डिस्ट्रिक्ट का मैप खोलता है जिसका नाम था फैंगियो डिस्ट्रिक्ट, जो कि हुआंग सिटी के अंदर ही आती थी। इसके अंदर लगभग लगभग टेन मिलियन प्रैक्टिशनर से ज़्यादा लोग रहते थे। इस जगह को देखते हुए जो लिलियान होता है वो कहता है ये जगह अच्छी है, ये जगह मैं अपनी सीनियर ब्रदर और सिस्टर को एज ए फूड के तौर पे दे सकता हूँ। इसका मतलब समझ सकते हो गाइस, इसके जो भी बड़े भाई बहन है वो आदमखोर है, वो इंसानों को खाते हैं। जिसके बाद तुरंत जो लियो जियान होता है वो अपने सबॉर्डिनेट्स के साथ तुरंत वहाँ पे चला जाता है स्नो रिलम एनवॉय के साथ। इस बंदे को पूरे हुआंग सिटी के अंदर किसी से डर नहीं लगता था, इवन लू फैंग से भी नहीं, because उसे लगता था कि उसके स्नो रिलम एनवॉय के साथ वो लू फैंग को आराम से पछाड़ सकता है। एंड लास्ट टाइम लू फैंग की फटके हजार हो गई थी, बट इस उल्लू के पट्टे को नहीं पता कि लू फैंग का उल्टा फायदा हो गया था, उसने अपना ब्रेक थ्रू कर लिया। वही जो लियान होता है वो उस ब्लैक लॉर्ड की तरफ देखते हुए कहता है देखो हम कुछ भी करें लेकिन हमें स्टिल एक नज़र सिटी लॉर्ड मेंशन की तरफ घुमा के रखनी चाहिए हमेशा, कुछ भी हो सकता है किसी भी वक्त। आफ्टर ऑल अभी भी हम पूरी तरीके से इस वॉर को नहीं जीते हैं। वही हम लोगों को देखने के लिए मिलता है जो स्नो रिलम एनवॉय होता है वो फाइनली फिंगियर डिस्ट्रिक्ट के अंदर आ चुका होता है इस वक्त। एंड यहाँ पे जितने भी प्रैक्टिशनर थे वो सारे के सारे अपनी रेसिडेंसीज के अंदर अपने घर के अंदर छुपे हुए थे। ऑलरेडी जो हुआंग सिटी था वो पूरी तरीके से पैनिक स्टेट के अंदर था। जो छोटे मोटे गाँव थे उसके अंदर हुआंग सिटी के छोटे मोटे फॉर्मेशन लगे हुए थे, बट इन सारे फॉर्मेशन को तोड़ना कोई ज्यादा बड़ी बात नहीं थी। एंड ये जो फॉर्मेशन है ये टाइम टाइम के ऊपर काफी ज्यादा तेजी से वाइब्रेट करने लग जाते थे, जिसके कारण जितने भी ऑर्डिनरी प्रैक्टिशनर्स थे वो ऑलरेडी काफी ज्यादा डरे हुए थे। तो चाहे कुछ भी हो जाए वो अपने घर के अंदर ही रहते थे, क्योंकि वो जानते थे कि एट the end इस फाइट का कोई भी नतीजा क्यों ना निकले, चाहे जो जिजियांग हाओ है वो हारे या जीते, इस चीज़ से इन लोगों को कोई भी फर्क नहीं पड़ता था, क्योंकि एट the end ये अभी जैसे जिजियांग हाओ को टैक्स पे कर रहे हैं उसी तरीके से उन्हें लियान हाओ को टैक्स पे करना पड़ेगा फ्यूचर के अंदर। कोई भी चीज़ नहीं बदलने वाली। फिलहाल के लिए इस वक्त सबसे ज़्यादा अगर कोई चीज़ कीमती है तो वो है उनकी जान, उसे उन्हें अपनी जान को बचाना है। यहाँ पे हम लोगों को एक स्नो रिलम मैसेंजर देखने के लिए मिल सकता था जो इतने हंड्रेड ऑफ बिलियन ऑफ लोगों की तरफ देखते हुए कहता है वाह इतना सारा खाना। जिसके बाद इंस्टेंटली वो अपने हाथों को स्ट्रेच करता है एंड उसका जो बड़ा सा रोबोट जैसा हाथ होता है वो क्विकली एक ही हाथ के अंदर लगभग लगभग फैंगमैन डिस्ट्रिक्ट के आधे से ज़्यादा लोगों को अपने हाथों के अंदर पकड़ लेता है। इस चीज़ के कारण इंस्टेंटली काफ़ी ज़्यादा कमोशन सा क्रिएट हो जाता है, जिसके कारण जो हुआंग सिटी की नज़र होती है वो इस जगह पे पड़ जाती है। जनरल यू वो भी इस जगह को देख रहे थे, क्योंकि आफ्टर ऑल जनरल यू वो भी फॉर्मेशन को कंट्रोल कर रहे थे, तो उनको पता था कि कहाँ कब क्या हो रहा है। वही जब मोरुशा इन सब चीज़ों को देखता है तो उसे समझ नहीं आ रहा था कि एक्चुअल में यहाँ पे हो क्या रहा है। अचानक से ये नया स्नो रिलम मैसेंजर यहाँ पे कहाँ से आ गया। लू फेंग भी इस जगह को ध्यान से देख रहा था। वो जानते थे कि ये जो स्नो रिलम का जो भी एंसेस्टर है या फिर जो भी इसे कंट्रोल करने वाला है वो एक्चुअल में ब्लड लाइन को फॉलो करता है, यानी कि एवेन्यू ऑफ लाइफ ब्लड को, जिसके अंदर वो किसी तरीके का ब्लड कल्टीवेशन करते हैं एंड इसलिए वो जिंदा लोगों को खा के अपना कल्टीवेशन बढ़ाते हैं, जिससे इससे उनकी जो ब्लड लाइन होती है वो और ज़्यादा पावरफुल होती है, उनका कल्टीवेशन भी काफ़ी ज़्यादा रैपिड होता है। मोरुशा ने भी कुछ इस तरीके की चीज़ों के बारे में पहले ही सुन रखा था। जो जनरल योंग होता है वो कहता है कि ये जो स्नो रिलम के एंसेस्टर है ऑलरेडी उन्होंने मास्टर कर लिया है ब्लड when को, बट अभी वो ग्रेट वे ऑफ लाइफ की बाकी के ब्रांचेस को भी प्रैक्टिस करना चाहते हैं एंड इन सारी चीज़ों को प्रैक्टिस करने के लिए उन्हें ब्लड फूड कंज्यूम करना पड़ता है।
जब लू फैंग इन सब चीज़ों को सुनता है तो लू फैंग को काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ रहा था, क्योंकि आफ्टर ऑल जो लू फैंग था वो ऐसे लोगों से सख्त नफरत करता था जो अपनी कल्टीवेशन बढ़ाने के लिए हंड्रेड ऑफ मिलियन ऑफ लोगों को इस तरीके से मैस्क्रू कर रहे थे, यानी कि मार रहे थे। एक्चुअल में इन बेचारे ट्रू गॉड्स की गलती भी क्या थी, ये बस शांति से अपनी ज़िंदगी जीना चाहते थे जिसके लिए वो टैक्स वगैरह पे करते थे, but still at the end उनको क्या मिला, वो किसी और को खाना बनने जा रहा है। ये सब चीज़ें देख के लू फैंग को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और जो लू फैंग होता है वो तुरंत उस जगह से डिसअपियर हो जाता है। जो मोरुशा था वो कहीं ना कहीं मन के अंदर समझ चुका था कि लू फैंग क्या करना चाहता है, इसलिए जो मोरुशा होता है वो भी लू फैंग के साथ चला जाता है। वहीं हम लोगों को फैंगयू डिस्ट्रिक्ट का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे एक बहुत बड़ा सा पाम लगभग लगभग hundred of millions of creature को लेके बैठा था। उस वो पाम जो था वो कंटिन्यूसली ब्लॉक होते जा रहा था, यानी कि वो पाम मतलब वो हाथ जो था वो बंद हो रहा था और उसके अंदर काफ़ी सारे मिलियंस ऑफ लोग थे, वो सारे के सारे तड़प रहे थे। वो जोर से चिल्लाते हैं कि हम हम बस नॉर्मल ट्रू गॉड्स है, तुम हमें टारगेट क्यों कर रहे हो, आखिर आखिर हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है। लेकिन सडनली हम लोगों को देखने के लिए मिलता है एक हाथ जो पता नहीं कहाँ से आता है वॉइड के अंदर से, एंड सडनली वो उस स्नो मैसेंजर यानी कि वो जो भी मैकेनिकल सीक्रेट ट्रेजर था वो स्नो मैसेंजर की छाती के अंदर छेद कर देता है एंड उसके दिल को बाहर निकाल देता है। एंड ये चीज़ आपको पता है किसको करने की आदत है, ऑफकोर्स ये लू फैंग था। एंड इस चीज़ से आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि लू फैंग कितना ज़्यादा पावरफुल हो चुका है। लास्ट टाइम जब उसने इस स्नो मैसेंजर एनवॉय को देखा था तो उसकी फट चुकी थी, मतलब इतनी भी गंदी नहीं फटी थी, लेकिन स्टिल लू फैंग काफ़ी ज़्यादा डर चुका था एंड वो जानता था कि ये जो वॉर होने वाली है काफ़ी ज़्यादा खूंखार होने वाली है। बट लू फैंग अपने पहले वाले फॉर्म के अंदर दोबारा आ चुका है, उसने बहुत ज़्यादा कैजुअली इसके छाती में छेद कर दिया। इस वक्त जब लू फैंग ने स्नो रेलम एनवॉय के अंदर छेद कर दिया था तो इवन उसको भी भरोसा नहीं हो रहा था, क्योंकि वो जानता था कि ये सारे के सारे स्पेशल मैकेनिकल सीक्रेट ट्रेजर्स है, जैसे कि हार्ट डीमन काइट होगा, हार्ट शेडो डीमन जनरल हो गया, एंड ये स्नो रिलम एनवॉय। कहा जाता है कि इनकी जो पावर्स है वो लगभग लगभग चौदह रिलम के वेपन जितनी होती है एंड ये काफी ज़्यादा मजबूत होता है। बट इस वक्त लू फैंग को खुद को भी भरोसा नहीं हो रहा था कि उसने सही में स्नो एंड रिलम एनवॉय के अंदर छेद कर दिया है। इसके बाद जो लू फैंग होता है वो हंसते हुए कहता है अरे हाँ ये तो स्नो रिलम एनवॉय है, भले इसका मटीरियल कितना भी ज़्यादा पावरफुल क्यों ना हो, लेकिन इसलिए चौथ रिलम से थोड़ा सा कमज़ोर है। एंड देखा जाए तो कोई भी इटर्नल ट्रू गॉड के अंदर इतना दम नहीं कि वो स्नो रिलम एनवॉय के अंदर छेद कर सके। बट लू फैंग अभी कोई इटर्नल ट्रू गॉड नहीं रहा था, वो अभी फाइनली एक चौज रिलम का वॉरियर बन चुका था। जो लू फैंग था वो जानता था कि ये जो स्नो रिलम एनवॉय है एक्चुअल में इसका जो वर्थ है वो लगभग लगभग 200 मिलियन कॉस्मिक सैंड के आसपास है। ये सारी की सारी डिटेल उसे मास्टर जाओ शेंकी के इनहेरिटेंस से मिली थी। इस वक्त इस रोबोट के अंदर छेद करने के बाद जो लू फैंग था वो एक ब्लडी ऑरा फील कर सकता था इन लोगों के लीडर का, जो कि लिलियान था। साथ ही साथ ये जो स्नो रिलम का ट्रेजर था, इस ट्रेजर के अंदर हम लोग को कुल मिला के 36 इटर्नल ट्रू गॉड देखने के लिए मिल सकते थे एंड लगभग लगभग 49,000 वॉइड ट्रू गॉड्स थे। एंड इस वक्त इन सभी लोगों की फट चुकी थी। वही जो लू फैंग होता है वो बाकी के वॉइड ट्रू गॉड्स की तरफ देखता है एंड उन सारे 49 इटर्नल ट्रू गॉड्स की तरफ देखते हुए कहता है कि तुम्हारे लिए कितना ज़्यादा बुरा हुआ कि तुम इस स्नो रिलम के अंदर बॉर्न हुए हो।
मुझे तुम्हें मारते हुए बिल्कुल ही बहुत बुरा लग रहा है। एक्चुअल में जो लू फैंग था उसे कमजोर लोगों को मारना बिल्कुल भी नहीं पसंद था। इसके बाद जो लू फैंग होता है वो इंस्टेंटली इन लोगों का जो लीडर होता है यानी कि लियो यिनयान, वो उसे अपने हाथों के अंदर पकड़ लेता है। एंड ये जो लियो यिनयान है वो लिलियाना हाउ का बेटा भी है। एंड अगर इसे कुछ होता है तो जो लिलियाना हाउ है वो लू फैंग की चटनी बना देगा। वही सेम टाइम के अंदर हम लोगों को forty nine thousand void true god देखने के लिए मिलता है, जो तुरंत उस ट्रेजर से बाहर आके रास्ते के ऊपर गिर चुके थे। रही बात उस मैकेनिकल ट्रेजर की, तो वो बुरी तरीके से डैमेज हो चुका था, लेकिन अभी भी उसे इस्तेमाल किया जा सकता था एंड अभी भी वो अच्छे खासे प्राइस के अंदर बिक जाता। इसके बाद जो लू फैंग होता है वो लियो यिनयान की तरफ देखता है, जिसे उसने अपने पाम के अंदर किसी छोटे बच्चे की तरह पकड़ के रखा था। उसके बॉडी के ऊपर जब लू फैंग सिमिलर से फैमिलियर से वो रॉब्स देखता है तो वो समझ जाता है, लेकिन इससे लू फैंग को इस बंदे से काफी ज्यादा चिढ़ मच रही थी। वही इस वक्त जो लियो यिनयान था वो इस वक्त पूरी तरीके से एक शौक के अंदर जा चुका था, उसे भरोसा नहीं हो रहा था जो लू फैंग है वो इतना ज़्यादा पावरफुल कब हो गया। वो लू फैंग की तरफ देखता है और कहता है तुम तुम ऑलरेडी चौज रिलम के अंदर अपना ब्रेक थ्रू कर चुके हो, because एक हाथ से स्नो रिलम एनवॉय के अंदर छेद कर देना ये किसी भी इटर्नल ट्रू गॉड की बस की बात नहीं है। इस वक्त सारे लोग इस सीन को देख रहे थे, इवन सिटी लॉर्ड मेंशन के अंदर जनरल you वू और general Yong you, eternal true god, वो सारे के सारे पूरी तरीके से शॉक हो चुके थे। सभी लोगों को ऐसा ही लग रहा था कि कहीं जो लॉर्ड लुओ है वो चौज रिलम के अंदर पहुंच तो नहीं गए, क्योंकि ये जो ट्रेजर था ये कोई ऑर्डिनरी ट्रेजर नहीं था। स्नो रिलम एनवॉय के अंदर कोई भी इटर्नल ट्रू गॉड छेद कर ही नहीं सकता था, चाहे वो कितना ही ज्यादा पावरफुल क्यों ना हो। मंगवा टावर के ओनर को भी पता चल चुका था कि जो लू फैंग है वो चौज रिलम के अंदर पहुंच चुका है एंड वो भी मन ही मन कहती है ये बंदा ये फाइनली आसमान की बुलंदियों को छू रहा है। वही जो लॉर्ड हुआंग थे वो भी काफी ज्यादा शौक के अंदर थे कि एक्चुअल में लू फैंग ने अपना ब्रेक थ्रू कर लिया। मोयो क्योंगयांग को भी अभी तक नहीं पता था कि जो उसके मास्टर है वो ऑलरेडी चौज रिलम के अंदर पहुंच चुके हैं। वही मोयो क्योंगयांग के साइड में हम लोग को मोर्शा देखने के लिए मिल सकता था, जो कि बस मोयो क्योंगयांग की तरफ देखते हुए स्माइल करता है। एंड ये मोयो क्योंगयांग के लिए भी एक बहुत बड़ी बात थी कि जो उसके मास्टर है वो एक चौज रिलम के मास्टर है, क्योंकि जो मोयो क्योंगयांग था वो बस एक वॉइड ट्रू गॉड था एंड एक वॉइड ट्रू गॉड को इटर्नल ट्रू गॉड लेवल का वॉरियर भी मास्टर नहीं मिलता एंड इसे चौज रिलम का मास्टर मिल चुका था। जितने भी क्रीचर थे फैंगयांग डिस्ट्रिक्ट के वो सारे के सारे काफी ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं लू फैंग को देख के, क्योंकि लू फैंग ने जिस तरीके से लियो लिनियान को अपने हाथों के अंदर ग्रैब करके रखा था ये देखने में सही में काफी ज्यादा मजेदार लग रहा था। वो सारे के सारे लोग जो उनको अभी अभी लू फैंग ने बचाया था उसके अंदर काफी सारे छोटे बच्चे भी थे, काफी सारी फैमिलीज थी, किसी की माँ थी तो किसी के बाप थे, किसी के बच्चे थे। वो सारे के सारे काफी ज्यादा एक्साइटेड थे। वो झुक जाते हैं और लू फैंग को ग्रीट करता है। जो लू फैंग था उसने एक ही सेकंड के अंदर पूरे के पूरे उस स्नो रिलम एनवॉय के अंदर छेद कर दिया था, जिसके बाद उन thirty six eternal true gods को मार दिया था। एंड उसके बाद इनका जो लीडर था वो लू फैंग के हाथों के अंदर था। एंड रही बात उन forty nine thousand void true gods की, तो वो इधर उधर पड़े हुए थे, लू फैंग ने इनको नहीं मारा था। वही जो बाकी के forty nine thousand void true gods थे वो इस वक्त काफ़ी ज़्यादा चिंता के अंदर आ गए थे। उन्हें समझ नहीं आ रहा था कि अभी उन्हें कहाँ जाना चाहिए, क्योंकि उनके सामने वो जो उनका मैकेनिकल सीक्रेट ट्रेजर था स्नो रिलम एनवॉय वो ऑलरेडी लिया जा चुका था लू फैंग के द्वारा। वही उनके जो लीडर थे वो ऑलरेडी लू फैंग के हाथों के अंदर थे, ये अभी कहीं पे भी नहीं जा सकते थे। इवन you country भी इन लोगों की कंट्री से काफ़ी ज़्यादा दूर था। ये लोग बस यहाँ पे वेट कर सकते थे कि एक तो लिन हाउ किसी को मैसेज भिजवा के इन लोगों को कलेक्ट करवा ले, या फिर इन्हें लेने के लिए कोई आ जाए यहाँ पे। बट वो एक चीज़ काफ़ी अच्छे तरीके से जानते थे कि जो स्नो रिलम वाले हैं एक्चुअली उन्हें इन कमज़ोर वॉइड ट्रू गॉड से कोई भी फर्क नहीं पड़ता, चाहे जिए या मरे। लू फैंग ने इन लोगों को यहाँ पे ज़िंदा छोड़ दिया था, लेकिन ये कितना ही टाइम तक ज़िंदा रह पाएँगे। वो सारे के सारे forty nine thousand void true god उन सभी लोगों के मन के अंदर अपने अपने अलग अलग थॉट्स है। एक्चुअल में ये सारे के सारे जो वॉइड ट्रू गॉड थे, ये किसी और फोर्स को ज्वाइन भी नहीं कर सकते थे, क्योंकि स्नो रिलम एंसेस्टर ने एक्चुअल में इन सभी लोगों को एक ड्रॉप ऑफ़ ब्लड दिया था। एंड जैसे ही वो उस ड्रॉप ऑफ़ ब्लड को अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेता है या फिर पी लेता है, उसके बाद वो उन्हीं के मेथड्स को फॉलो करने लग जाते हैं एंड वो हमेशा हमेशा के लिए उनके लिए लॉयल हो जाता है, वो उन्हें कभी धोखा नहीं दे सकते। इसलिए ये जो वॉइड ट्रू गॉड लेवल के वॉरियर्स होते थे, ये सही में स्नो रिलम के लोगों से काफ़ी ज़्यादा नफरत करते थे। बट इन लोगों के हाथों में कुछ भी नहीं था एंड ये कुछ भी नहीं कर सकते थे। वही जो लू फैंग था, लू फैंग ने उन forty nine thousand void true gods को उन बिलियंस ऑफ़ फैंगू डिस्ट्रिक्ट के लोगों के भरोसे छोड़ दिया था। वही हमें यांग फैंग गिल्ड के अंदर डी चुयू देखने के लिए मिलता है, जो कि वहाँ पर डिप्यूटी चीफ था। जब वो लू फैंग को देखता है कि लू फैंग ऑलरेडी चौज रिलम के अंदर पहुँच चुका है तो ये काफ़ी ज़्यादा शौक हो जाता है, क्योंकि ये बंदा पहले ही चौज रिलम के अंदर पहुँच चुका था। एंड ये वेट ही कर रहा था कि लू फैंग कब चौज रिलम के अंदर पहुंचेगा। इसने सही में एक्सपेक्ट नहीं किया था कि लू फैंग ऑलरेडी चौज रिलम के अंदर पहुँच चुका है। तो जो डी चुयू था वो खुश था, क्योंकि फाइनली अब वो लू फैंग को यांग फैंग गिल्ड के अंदर लेके जा सकता था अपने साथ। वही जो एम्परर चुयू होता है वो लू फैंग को तुरंत एक मैसेज भेजता है। वो कहता है कि लोहे तुम और मैं, हम दोनों के दोनों चौज रिलम के अंदर ऑलरेडी पहुँच चुके हैं। सो इस मैटर को यहीं पे खत्म कर दो। जैसे ये मैटर खत्म होगा, वैसे ही हम दोनों एशियन कंट्री यांग फैंग के लिए निकल सकते हैं। एंड मैं तुम्हें एक और चीज़ के लिए एडवाइस देना चाहूँगा कि ये जो लियो यिनयान है, इसे मत मारो। क्योंकि आफ्टर ऑल जब ये दो कंट्रीज़ आपस में फाइट करेगी, तब कोई भी लड़े मरे या फिर कुछ भी हो, इनसे कोई मतलब नहीं होगा। बट अभी अगर लू फैंग ने इस वक्त पब्लिकली लियो यिनयान को मार दिया तो उसके जो फादर है लियो लियान हाओ डेफिनेटली लू फैंग के साथ बदला लेने के लिए ज़रूर आएँगे। एक्चुअल में देखा जाए तो जो लियो यिन हाओ है वो काफ़ी ज़्यादा गुस्से वाला बंदा तो है, लेकिन उसके काफ़ी सारे बच्चे हैं। एंड अगर उसका एक और बच्चा मर जाता है, यानी कि जैसे कि लियो यिन यान जो कि लू फैंग के हाथों में है, अगर वो मर भी जाता है तो उसे इतना भी ज़्यादा स्ट्रेस नहीं होगा, लेकिन वो अपना बदला ज़रूर लेगा। क्योंकि अगर वो लू फैंग को इसी तरीके से छोड़ देता है तो सही में उसकी क्या इज़्ज़त रह जाएगी। इस वक्त जो लियो यिनयान होता है वो लू फैंग से भीख मांग रहा होता है अपनी ज़िंदगी की। वही जो लू फैंग होता है वो कहता है ये ये काफ़ी ज़्यादा क्रूर लोग है, क्या तुम्हें सही में लगता है कि मुझे किसी के बैकग्राउंड से कोई डर लगता है? चीज़ सुनने के बाद जो डू चुयू होता है वो काफ़ी ज़्यादा पैनिक कर जाता है एंड वो तुरंत लू फैंग को मैसेज भेजता है और कहता है, ब्रदर लू है, अभी तक आप एशियन यांग फैंग गिल्ड के गेस्ट नहीं बने हो। इवन थॉट अगर आप एशियन यांग फैंग किंगडम के गेस्ट बन भी जाते हो तो जो यांग फैंग किंगडम है उसे कोई परवाह नहीं होती अपने गेस्ट के इंटरनल अफेयर्स की, यानी कि वो जिंदा रहे वो मरे, उनकी किसी के भी साथ फाइट हो, इस चीज़ से यांग फैंग किंगडम को कोई मतलब नहीं होता, क्योंकि यांग फैंग एशियन कंट्री के काफ़ी सारे गेस्ट हो सकते हैं एंड हर एक गेस्ट की तरफ वो लोग नहीं देख सकते। एंड ये सारे गेस्ट के सबके अपने अपने खुद के कुछ पर्सनल मैटर्स हो सकते हैं एंड इनके ये जो सारे डिसाइपल्स होता है इवन थॉट वो आपस में लड़के मर जाते हैं, लेकिन यांग फैंग एशियन कंट्री को इन सब लोगों की भी मतलब नहीं है। लेकिन अगर इस वक्त जो लू फैंग है उसने लियो यिनयान को मारा तो जो लियो यिनहाव है वो डेफिनेटली गुस्से में आ जाएगा एंड वो लू फैंग से बदला जरूर लेगा। जो डू चुई होता है वो कहता है कि देखो एक बार तुमने लिन यान को मारा तो जो लियो यिनयान हाव है वो डेफिनेटली तुम पे काफ़ी ज़्यादा गुस्सा हो जाएगा एंड मैं भले ही रॉयल फैमिली का मेंबर हूँ, वो भले ही मुझे कुछ ना करे, लेकिन मैं उसे नहीं रोक सकता। डी चुयू ऑलरेडी बहुत पहले से जानता था कि जो लू फैंग है, वो बुराई से सख्त नफरत करता है। एंड जब उसकी सड़कती है तो वो किसी के बाप से नहीं डरता, वो किसी का बैकग्राउंड नहीं देखता। लेकिन डी चुयू ये चाहता था कि इस वक्त लू फैंग किसी के साथ भी कोई भी पंगा ना ले। ऑलरेडी जो लू फैंग है, उसने thirty six eternal true gods को एक ही सेकंड के अंदर मार लिया था। एंड लियो युनियान को ज़िंदा पकड़ लिया था। वही इस वक्त जो एम्परर चुयू होता है, वो काफ़ी ज़्यादा टेंशन के अंदर आता है। वो कहता है, मैंने ब्रदर लू को वार्न कर दिया है बट उसके बाद भी वो लियो यूनियान को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। हम लोग को जिजियांग का इनकाग्नेशन देखने के लिए मिलता है, जो कि सिटी लॉर्ड मेंशन के अंदर ही था। एंड इवन ये भी ये सारे के सारा तमाशा देख रहा था। जब वो देखता है कि लू फैंग ऑलरेडी अपना ब्रेक थ्रू कर चुका है तो वो लू फैंग को तुरंत कॉन्ग्रेचुलेशन बोलता है अपना ब्रेक थ्रू के लिए। बट स्टिल चॉज रिलम और चॉज मास्टर के बीच में अभी भी बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। लू फैंग ने अभी अपनी अपना ब्रेक थ्रू किया था। जो जियाना होता है, वो लू फैंग से कहता है, देखो, मैंने अपने काफ़ी सारे दोस्तों को बुलाने की कोशिश की, लेकिन किसी ने भी मेरी मदद करने के लिए सबने मना कर दिया। एंड अभी अभी तुमने चॉज रिलम के अंदर ब्रेक थ्रू किया है तो तुम्हें इन सब चीज़ों के अंदर पड़ने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं लियो जिन हाओ के साथ फाइट करूँगा एंड उसके साथ फाइट करने के बाद असली विनर डिसाइडेड हो जाएगा। एंड अगर मैं हार जाता हूँ तो मैं गिव अप कर दूँगा। मेरा जो फ़ायदा है, वो हमेशा हमेशा के लिए उसका रह जाएगा। बट इन सब चीज़ों से तुमको चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। जब लू फैंग ये चीज़ सुनता है, वो तुरंत जिजियांग को मैसेज कहता है और कहता है, क्या आप अपना फाइडम इसी तरीके से छोड़ दोगे? जो जिजियांग होता है वो कहता है कि आफ्टर ऑल मैं इतना तो पावरफुल नहीं हूँ। भले अगर कोई मेरी मदद कर भी देता तो कोई बाहर वाला मेरी मदद कितनी ही बार करेगा। मुझे अपने ऊपर हमेशा से डिपेंड रहना पड़ेगा। मैं दस में से नौ बार अपने फाइंडम को ऑलरेडी बचा चुका हूँ, लेकिन मैं हमेशा उसे नहीं बचा सकता। तुम अभी अभी चौज रिलम के अंदर नए नए आए हो, तुम्हें अभी भी टाइम की नीड है, तुम्हें और ज़्यादा बड़ा होना है। तुम्हारा जो फ्यूचर है वो सही में काफ़ी ज़्यादा ब्राइट है। लू फैंग ये सारी चीज़ें समझ रहा था, लेकिन तभी लू फैंग आसमान की तरफ़ देखता है। वहाँ पे हम लोग को ब्लड रेड कलर की फ्लेम देखने के लिए मिल सकती थी, जो कि एक जगह पे कंडेंस होती है। एंड उसके अंदर एक डार्क रेड कलर के आर्मर वाला बंदा था, जो कि लू फैंग की तरफ़ काफ़ी ज़्यादा गुस्से में देख रहा था। एंड आप समझ सकते हो कि ये बंदा कौन हो सकता है। ये बंदा और कोई नहीं है लिलियाना होता, जो लू फैंग की तरफ़ गुस्से में देखते हुए कहता है, मेरे बेटे को छोड़ दो। एंड साथ ही साथ मेरा जो स्नो रिलम एनवॉय है, उसे भी मुझे वापस कर दो। एंड एज अ पनिशमेंट मैं तुम्हें टेन मिलियन कॉस्मिक सेंट की पेनाल्टी लगाता हूँ। अगर तुम मुझे इतना दे देते हो तो मैं तुम्हारी जान बख्श दूँगा, क्योंकि तुम अभी अभी एक न्यूली प्रमोटेड चौज रिलम के वॉरियर हो और मैं तुमसे फाइट नहीं करना चाहता। वही जो लू फैंग होता है, वो लिलियाना की तरफ़ देखते हुए कहता है अच्छा लेकिन अगर मैं तुम्हारे साथ ये डील कर लेता हूँ तो क्या मैं गरीब लोगों के ऊपर अत्याचार नहीं कर रहा हूँ? लू फैंग का कहने का मतलब था, अगर लू फैंग इस बंदे के साथ डील कर लेता है तो उन hundred of millions of true gods का क्या होगा? लिलियाना होता है, वो लू फैंग की तरफ़ देखता है और कहता है देखो, अगर तुम अपने आप की कब्र खुदवाना चाहते हो तो तुम्हें जो करना है तुम कर सकते हो। लू फैंग तुरंत लियाना की तरफ़ देखता है और स्माइल करते हुए कहता है, अच्छा ऐसी बात है। एंड जो लू फैंग होता है वो काफी ज्यादा एरोगेंटली उसका जो बेटा होता है उसको अपने हाथों के अंदर पूरी तरीके से मसल देता है। एंड ये जो चीज़ थी ये लू फैंग ने लिटरली लियान हाओ के सामने कर दी थी। इस सीन के कारण पूरे के पूरे हुआंग सिटी के अंदर एक खलबली सी मच चुकी थी। किसी ने भी नहीं सोचा था कि जो लू फैंग है वो इतना ज्यादा एरोगेंट हो सकता है। भले जो लू फैंग है उसने अपना ब्रेक थ्रू कर लिया, बट स्टिल उसके बाद भी उसने लिलियन हाओ के साथ पंगा ले लिया, जिससे इवन जिजियांग हाओ की भी फटती है। इस वक्त जो डी चूयू था वो भी पूरी तरह के शॉक के अंदर चला गया था। आफ्टर ऑल वो ये चीज तो जानता था कि जो लू फैंग है वो काफी ज्यादा जिद्दी किस्म का इंसान है। इस वक्त ऑलरेडी उसके सामने लिलियन हाओ आ चुका था एंड उसके सामने उसने उसके बेटे को कुचल दिया। वही हम लोग को लू फैंग देखने के लिए मिलता है जो कि लिलियन हाओ की तरफ देखते हुए कहता है, कम ऑन, मैं भी देखना चाहूंगा तुम मुझे किस तरीके से मारते हो। वही हम लोग को यांग फैंग हॉल का सीन दिखाया जाता है जहाँ पे जो डी चूयू होता है एंड जो डिप्यूटी हॉल मास्टर होता है वो दोनों के दोनों काफी ज्यादा परेशान हो चुके थे, क्योंकि लू फैंग ने अपने ऊपर एक काफी ज्यादा बड़ी मुसीबत ले ली थी। क्योंकि पूरे एंटायर वर्ल्ड के अंदर गॉड किंग लेवल के वॉरियर्स और चॉज रिलम लेवल के वॉरियर्स काफी ज्यादा हाई लेवल के वॉरियर्स कहा जाता था। आफ्टर ऑल ये जो लिलियाना होता ये एक पीक लेवल का वॉरियर था चॉज लेवल के अंदर भी। जो वॉरियर चॉज लेवल की पीक के ऊपर होते हैं उनकी जो स्पिरिचुअल व्हील होती है वो एटलीस्ट चॉज लेवल की पीक तक होती है या फिर इवन गॉड किंग लेवल तक भी होती है। अगर वो मर भी जाता है तो वो अपनी रिकॉग्निशन सीक्रेट टेक्निक को परफॉर्म कर सकते हैं, जिसके थ्रू उनकी जितनी भी मेमोरीज होती है वो सारी की सारी इंटैक्ट होती है एंड वो किसी बैकग्राउंड को ज्वाइन करके जल्दी अपने आप को वापस से क्लाइंब अप कर सकता है। वही जो डिप्टी म्यूजियम का मास्टर होता है वो कहता है ये प्रॉब्लम लू फैंग ने अपने ऊपर खुद ली है, हम उसकी कोई मदद नहीं कर सकते इसके अंदर। आफ्टर ऑल वो इतना ज़्यादा एरोगेंट कैसे हो सकता है, हमारे मना करने के बावजूद भी वो इस तरीके का कदम उठा रहा है। तो डी चुई होता है वो कहता है मे बी उसे ऐसा लगता होगा कि वो अपने आप को प्रोटेक्ट कर सकता है, बट स्टिल इस बंदे को अभी भी शक था कि लू फैंग के पास सही में क्या इतनी पावर है कि वो एक चॉज मास्टर के पीक लेवल के वॉरियर के साथ फाइट कर सकता है, क्योंकि चॉज लेवल की पीक सही में काफी ज़्यादा टेरिफाइंग होती है। न्यूली प्रमोटेड चॉज रिलम का मास्टर क्या सही में चॉज पीक वॉरियर के साथ फाइट कर सकता है। सिटी लॉर्ड मेंशन के अंदर जो जनरल you होते हैं उनके भी फेस पूरी तरीके से चेंज हो चुके थे। इस वक्त सभी लोगों के मुंह खुल चुके थे। वही यहाँ पे जनरल योंग वू भी थे, वो कहता है कि अभी चाहे कुछ भी हो जाए इन लोगों की फाइट कोई नहीं रोक सकता। लिलियन हाओ के सामने उसने उसके बेटे को मार दिया। आफ्टर ऑल अगर उसे अपनी इज्जत बचानी तो उसे फाइट करनी पड़ेगी लू फैंग के साथ, चाहे वो चाहे या ना चाहे। सभी लोग लिलियन हाओ को एक डिजास्टर की तरह देखते थे, एक वर्ल्ड डिजास्टर के तौर पे। इसके जो मूव्स थे वो लिटरली वर्ल्ड डिजास्टर्स को रिप्रेजेंट करते थे एंड इसलिए इस बंदे के साथ कोई भी भिड़ना नहीं चाहता था। इवन आप लोगों ने देखा होगा कि जो जिजियांग हाओ है वो इतने लोगों से मदद मांगने के लिए गया था, लेकिन कोई भी चौधरी लम का वॉरियर इसके साथ नहीं फाइट करना चाहता था। इसी चीज से आप अंदाजा लगा सकते हो कि जो लियान हाओ है वो कितना ही ज्यादा पावरफुल है। एंड इस मोमेंट के ऊपर जब उसका बेटा उसके आंखों के सामने मर गया तो वो पूरी तरीके से रूथलेस हो जाएगा। इस वक्त सभी लोगों को लू फैंग की काफी ज्यादा चिंता हो रही थी। वही जो जू होता है वो कहता है कि पूरी की पूरी हुआंग सिटी की फॉर्मेशन इस वक्त मेरे कंट्रोल के अंदर है एंड अगर बहुत ज्यादा पैनिक वक्त आ गया, लियान हाओ अगर पूरी तरीके से पागल हो जाता है वो पूरी सिटी को खत्म करने लग जाता है, तो पैनिक वक्त के अंदर मेरे मास्टर ने मुझे कुछ दिया है जिसके थ्रू मैं अपनी जान तो बचा सकता हूँ, बट मैं इस चीज की कोई गारंटी नहीं दे सकता कि मैं पूरे हुआंग सिटी को सेव कर पाऊँ। जो लिलियाना होता वो जिजियांग के साथ वॉर करने वाला था या नहीं करने वाला था ये अलग ही मैटर था, बट इस वक्त जो लू फैंग था उसने एक तरीके के डिजास्टर को प्रोवोक कर दिया था एंड इस चीज के बाद तो कोई सवाल ही नहीं उठता।
तो जो मोयू किंगयांग था, उसे अपने मास्टर की काफ़ी ज़्यादा फिक्र हो रही थी। वो मुरुशा की तरफ देखता है, जो मुरुशा होता है वो मोयू किंगयांग की तरफ देखते हुए कहता है कि तुम्हें चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है। जो मुरुशा था वो अभी भी काफी ज्यादा कंफर्टेबल था। एंड एट the end जो मुरुशा था उसने लू फैंग के साथ काफी दफा फाइट की थी पिछले कुछ टाइम के अंदर, तो वो डेफिनेटली लू फैंग की स्ट्रेंथ के बारे में काफी अच्छी तरीके से जानता था। वही वो जो राइट आर्मर वाला पर्सन होता है वो लू फैंग की तरफ देखता है, यानी कि लिलिन हाउ, वो लू फैंग की तरफ देखते हुए काफी ज्यादा गुस्से में कहता है, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, मुझे नहीं लगता कि जितना ज्यादा कॉन्फिडेंटली इस वक्त तुमने मेरे बेटे को मारा है उतने ज्यादा तुम कॉन्फिडेंट मरने के बाद रहोगे। इसके बाद तुरंत उसका ये जो इनकार्नेशन होता है वो आसमान के अंदर पूरी तरीके से गायब हो जाता है। सडनली एक बहुत जोर की आवाज आती है। जैसे लू फैंग पीछे की तरफ घूम के देखता है तो उसे देखने के लिए मिलता है जो जिजियांग मैन का जो बेस था, जिजियांग सैक के बेस के अंदर से एक काफी ज्यादा टेरिफाइंग सा फिगर बाहर आता है एंड उसका जो टेरिफाइंग ऑरा होता है वो पूरी तरीके से पूरी की पूरी हुआंग सिटी के अंदर फैल जाता है। एक्चुअल में ये लिलियन हाउ की ट्रू बॉडी थी। वैसे तो ये इस जगह पे नहीं था, लेकिन उसने टाइम एंड स्पेस के ट्रेजर का इस्तेमाल करते हुए वो तुरंत हुआंग सिटी के अंदर अपनी ओरिजिनल बॉडी को लेके पहुंच चुका था। लू फैंग उसकी तरफ देखते हुए कहता है, अच्छा तो तुम आ गए। इस वक्त डू चू यू, जीजियांग हाओ और जितने भी लोग थे वो सब लोग काफी ज्यादा डरे हुए थे। जीजियांग हाओ डरा हुआ था, वो जो चौथ रिलम का मास्टर है एंड वो इस बंदे के साथ फाइट करने वाला था। इस वक्त इस बंदे की ऑरा को देख के इस बंदे की भी फट गई थी। तो लू फैंग तो अभी नया नया एक चौथ रिलम का मास्टर था। वही जो लियान हाओ की जो रियल बॉडी होती है वो लू फैंग की तरफ देखते हुए कहती है, तुम्हारे अंदर गुर्दा तो है। इसके बाद सडनली उसकी बॉडी गायब हो जाती है और पूरा पूरा जो आसमान होता है वो पूरी तरीके से डार्क हो जाता है, पूरी तरीके से काला हो जाता है। एंड सडनली पूरा आसमान काला होने के बाद पूरी तरीके से लाल हो जाता है। एंड आसमान के अंदर ऐसा लग रहा था जैसे पूरी आग फैल रही है, ऐसा लग रहा था कि पूरा आसमान काला है एंड उसके अंदर काफी सारी रेड कलर की वीन्स है, यानी कि नसें है। जितने भी लोग हुआंग सिटी के अंदर थे वो सारे के सारे आसमान की तरफ देखते हैं एंड वो कहता है ये आसमान के अंदर क्या हो रहा है। सभी लोग काफी डर चुके थे। ऐसा लग रहा था कि कोई क्रिएचर या फिर कोई बीस्ट जाग चुका हो जो कि आसमान के अंदर है। उसकी पूरी बॉडी के ऊपर लाल कलर की नसें है। काले आसमान के अंदर हम लोगों को लाल कलर की नसें देखने के लिए मिल सकती थी। एंड धीरे धीरे करके वो जो काला आसमान था वो भी पूरी तरीके से कम्प्लीटली डार्क रेड कलर का होते जा रहा था। पूरे के पूरे हुआंग सिटी के अंदर इस वक्त एक डेथ ऑरा फैल चुका था। जो कोई भी इस ऑरा की तरफ देखता था उनके पूरे बॉडी के अंदर गूज बम्स आ जाते थे। उनको ऐसा लगता था कि वो अपनी मौत की तरफ देख रहा है। जिंग सेक के अंदर वो जो 18 एल्डर्स थे वो लोग भी इस वक्त इस सीन को देख रहे थे। जो जिंग सेक का मास्टर होता है एक्चुअल में उसके पास एक टोकन था जो कि टाइम एंड स्पेस का ट्रेजर था। एंड ये जो ट्रेजर था ये लियन हाउ ने इसे बंदे को दिया था एंड ये इमरजेंसी के लिए दिया गया था कि अगर जो जिजांग हाउ है वो इस फाइट के अंदर उतर आता है, लियन हाउ किसी भी जगह पे क्यों ना हो, वो जैसी वो इस टोकन के थ्रू उसको समन करेगा वैसी जो लियान हाउ है वो यहाँ पे पहुंच जाएगा। लेकिन इस वक्त जो लू फैंग था उसने ऑलरेडी लियान हाउ को प्रवोक कर दिया था एंड उसने इस टोकन का इस्तेमाल करते हुए तुरंत यहाँ पे आ गया था। ये जो एल्डर्स होते हैं ये आपस में बात करते हैं, क्या ये लू फैंग के पास, क्या इस बंदे के पास सही में ऐसी कोई चीज़ है जिसके कारण ये सही में इतना एरोगेंटली बिहेव कर रहा है। चॉज लॉर्ड्स के अंदर भी काफी तक कम ऐसे चॉज लॉर्ड होते हैं जो कि पीक ऑफ चॉज कहलाए जाते हैं। एंड उनके अंदर से जो लिलियन हाउ था ये one of the most powerful था, ये टॉप फाइव चॉज लॉर्ड्स के अंदर आता था पूरे के पूरे you state के अंदर। इस वक्त एक्चुअल में वो जो तीन आंखों वाला जिंग सेक का मास्टर था उसकी भी फट गई थी, because ये जानता था कि इसका जो जिंग सेक था वो पूरी तरीके से तबाह हो चुका था, क्योंकि एक बार उन्होंने एक चॉज लॉर्ड को छेड़ दिया था जिसका नाम था Jijuan great sage and even taught इनके जिंग सेक्ट के अंदर भी काफी सारे चॉज मास्टर के वॉरियर्स थे, बट उसके बाद भी उनका पूरा पूरा जिंग सेक्ट खत्म हो गया एंड वो आज पूरी तरीके से डिक्लाइन स्टेट के अंदर आ चुका है। तो इस चीज से आप अंदाजा लगा सकते हो कि एक पूरा का पूरा सेक्ट खत्म हो गया जिसके अंदर ऑलरेडी इतने सारे पावरफुल वॉरियर्स थे। एंड उसी तरीके से जो लियान मार्किस है यानी कि लिलियाना, वो भी एक काफी ज्यादा पावरफुल चॉज मास्टर है। आफ्टर ऑल उस लिलियान मार्किस ने इस बंदे से कहा ही गया था, बस नोरेला मैनवॉय को वापस करने के लिए कहा था और कुछ एक बिलियन कॉस्मिक सैंडी तो मांगे थे। इतना देके ये अपनी जिंदगी बचा सकता था। अभी अभी ये चॉज मास्टर के ऊपर पहुंचा था। इस बंदे का फ्यूचर काफी ज्यादा ब्राइट था, ये फ्यूचर के अंदर काफी ज्यादा पावरफुल हो सकता था, बट किसने सोचा था कि इसके एरोगेंस के कारण ये आज मारा जाएगा। एक तो इस बंदे के पास सही में कोई लाइफ सेविंग सीक्रेट मेथड है या फिर ये सही में काफी ज्यादा एरोगेंट है। एंड ये जो जिजिंग सैक का मास्टर था इसने एक्चुअल में एक फाइट देखी थी जो कि जिजियांग ग्रेट सेज इन लोगों के जो जिंग सैक था उसके अंदर के तीन चॉज मास्टर्स के बीच में हुई थी, यानी कि थ्री we one हुआ था। बट उसके बाद भी जो जिजुआंग ग्रेट सेज थे वो इतना ज्यादा पावरफुल थे कि उन्होंने लगभग लगभग सारी फॉर्मेशन को तोड़ दिया था। एंड फॉर्मेशन टूटते ही उन तीन चॉज मास्टर्स के अंदर से एक मारा गया था एंड दो जैसे तैसे करके अपनी जान बचा के भाग गए थे, जिसके बाद पूरा का पूरा जिंगमिंग सैक तबाह हो गया एंड वो आज तक डिक्लाइन स्टेट के अंदर है। एंड यहाँ पे बार बार जिजुआंग ग्रेट सेज का एग्जाम्पल इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि जिजुआंग ग्रेट सेज भी एक टॉप लेवल का चॉज मास्टर है। उसी तरीके से जो लिनिन हाउ है वो भी टॉप फाइव चॉज मास्टर्स के अंदर आता है। लू फैंग अपने सर के ऊपर के उस डार्क स्काई की तरफ देखता है जो कि already millions of billions of miles तक फैल चुका था। सडनली उसी आसमान के अंदर एक बहुत बड़ा सा फेस हम लोगों को अपीयर होते हुए देखने के लिए मिलता है जो और किसी का नहीं लियोन मार्किस का था। लियोन मार्किस होता है वो हंसते हुए लू फैंग की तरफ देखता है और कहता है ये अभी पूरी की पूरी दुनिया मेरी दुनिया है, क्या तुम्हें सही में लगता है कि तुम्हारे पास अगर कोई लाइफ सेविंग सीक्रेट ट्रेजर या फिर कोई मेथड है तो वो मेरे दुनिया के अंदर काम कर सकता है। और रही बात रिकॉग्निशन की, तो तुम अभी अभी एक न्यू चॉज रिलम के मास्टर हो, क्या तुमने सही में रिकॉग्निशन टेक्निक को कॉम्प्रहेंड कर लिया है? इवन मरने के बाद भी क्या तुम उन हजारों लाखों करोड़ों सालों के लिए जिंदा रह पाओगे जब तक तुम्हारा रिकॉग्निशन नहीं हो जाता? इवन गाइस जो रिकॉग्निशन होता है काफी ज्यादा अनसर्टन होता है कि अगर मरते वक्त तुम अपनी मेमोरीज का अवेकन नहीं कर पाते तो तुम उसके बाद पूरी तरीके से कंप्लीटली मर जाते हो। तभी लू फैंग के पीछे से एक आवाज आती है जो और किसी नहीं जिजियांग हाउ की होती है। लियान हाउ की तरफ देखते हुए कहता है क्या तुम सही में इस वक्त फाइट करने वाले हो? क्या तुमने मेरे से पूछा? ये हुआंग सिटी मेरा सिटी है। जिजियांग हाउ जो होता है वो लू फैंग के बगल में आके खड़ा हो जाता है। जिजियांग हाउ होता है वो तुरंत लू फैंग से कहता है लॉर्ड लू है, जब तक मैं और ये लिलियन हाउ हम दोनों फाइट करते हैं तब तक तुम्हें जल्दी से यहाँ से निकल जाना चाहिए। तुम जल्दी से अपने दोस्तों को लो और यहाँ से निकल जाओ, मैं लिलियन हाउ को ज्यादा टाइम तक नहीं रोक पाऊंगा। इस वक्त जो लिलियन हाउ है वो काफी ज्यादा गुस्से में है, मुझे डर है कि उसके गुस्से के अंदर पूरा का पूरा एंटायर हुआंग सिटी खत्म हो जाएगा। ऑफकोर्स अगर मैं जीत जाता हूँ तो ये सबसे ज्यादा बेस्ट होगा, लेकिन इसके चांसेस काफी ज्यादा कम है। इसके बाद जो जिजियांग हाउ होता है वो स्माइल करते हुए लू फैंग की तरफ देखता है एंड वो अपनी जगह से डिसअपियर हो जाता है एंड फिर वो पूरी तरीके से आसपास की वॉइड के अंदर मर्ज हो जाता है। जो जिजियांग हाउ था वो काफी अच्छे तरीके से जानता था कि इस फाइट के अंदर उसकी जो जीतने की उम्मीद है वो काफी ज्यादा कम है, बट स्टिल उसके बाद भी वो फाइट करना चाहता था, चाहे इसके अंदर उसकी जान ही क्यों ना चले जाए, बट वो लू फैंग को इस तरीके से मरते हुए नहीं देखना चाहता था। इसके बाद जो जिजियांग होता है वो लुलुआनो की तरफ देखते हुए कहता है, हम दोनों में से कौन ज्यादा पावरफुल है और कौन ज्यादा वीक है। एक्चुअल में देखा जाए तो ये जो पूरी की पूरी दुनिया थी ये ब्लड एंड फायर से पूरी तरीके से घिर चुकी थी, बट सडनली इसके अंदर हम लोग को एक इनविजिबल चॉज लेयर देखने के लिए मिलती है जो कि इस ब्लड एंड फायर को सप्रेस कर रही थी। एंड ये जो चॉज लेयर थी वो और किसी की नहीं, जिजियांग हाउ की थी। सडनली आसमान के अंदर हम लोग को काफी सारी फिगर्स देखने के लिए मिलता है, लगभग लगभग tens of thousand of Lilian Hao की फिगर हम लोग को देखने के लिए मिल सकते थे। एंड सभी के हाथों के अंदर एक ब्लडी स्वॉर्ड थी, इसको जैसे वो लहराता है वो जिजियांग हाउ के वो जितने भी वर्चुअल फायर रिपल्स है उन सारी रिपल्स को वो कट करते हुए आगे बढ़ रहा था। जो जिजियांग हाउ था वो भी अपने एक्सटेंशन को परफॉर्म कर रहा था, परंतु वो अपने एक सीक्रेट मेथड का यूज करता है और आसमान के अंदर हम लोगों को एक बहुत बड़ी सी वॉइड नाइट देखने के लिए मिल सकती थी, जिसके अंदर वो जो वॉइड नाइट होती है वो लिलियान हाउ के वो जितने भी थाउजेंड्स ऑफ फिगर होता है उन सारे फिगर्स को कट कर देती है पीसेस के अंदर। लू फैंग इस फाइट को अपनी आंखों से बस खड़ी खड़ी देख रहा था। लू फैंग इन लोगों को देखता है तो वो मनी मन कहता है कि रिलम के कंपैरिजन के अंदर ये दोनों के दोनों मेरे से काफी ज्यादा ऊपर है। लू फैंग को लिटरली भी गैप फील हो रहा था उसके बीच में और इन लोगों के बीच में। Definitely in terms of realm इन दोनों के मूव लू फैंग से काफी ज्यादा पावरफुल और काफी ज्यादा मिस्टीरियस थे। इवन लू फैंग इन लोगों की रियल बॉडीज को देख भी नहीं पा रहा था। जो लू फैंग था वो इस फाइट को काफी ज्यादा केयरफुली ऑब्जर्व कर रहा था ताकि वो इनके फाइट्स को देख के चौज रिलम को कॉम्प्रहेंड कर सके। आफ्टर ऑल वैसे चौज रिलम के बारे में इन्फॉर्मेशन काफी सारी उसके पास पड़ी हुई है, बट किसी फाइट को अपने आंखों के सामने देखना ये काफी ज्यादा अच्छा होता है, क्योंकि तुम लाइव प्रैक्टिकल देख रहे हो कि किस तरीके से ये चौज रिलम के मूव्स बनते हैं, घटते हैं, एक दूसरे को काटते हैं एंड किस तरीके से परफॉर्म किए जाते हैं। लू फैंग ने बस आज तक एक ही बंदे के साथ फाइट लड़ी थी जो कि चौज रिलम के ऊपर था, वो था मोरुशा, बट वो उनके बीच में एक फ्रेंडली फाइट थी। लू फैंग इन सब चीजों के बारे में सोच ही रहा होता है, तभी जो यांग फैंग पवेलियन के मास्टर होता है डी चुयू, वो लू फैंग से कांटेक्ट करता है और कहता है, लॉर्ड लुए अभी तक आप यहाँ से निकले क्यों नहीं, आपको जल्दी यहाँ से निकलना चाहिए। जिजियांग हाओ उस बंदे के साथ फाइट कर रहा है, तुम्हें इस चीज का फायदा उठाते हुए जल्दी यहाँ से निकलना चाहिए। बट लू फैंग do चुयू से कहता है, लेकिन मुझे इन लोगों की फाइट देखनी है, मुझे देखना है कि किसके अंदर कितना दम है। एंड यहीं पे फाइनली ये जो चैप्टर होता है यहीं पे खत्म होता है। एंड सच्ची बोला तो ये जो चैप्टर है ये तीन चैप्टर्स पहले ही खत्म हो चुका था, लेकिन कल रात को अचानक से मैंने नोटिस किया कि इसके अंदर तीन नए चैप्टर्स इंक्लूड हो चुके हैं। एंड इसका मतलब ये जो नोवेल है ये ऑन गोइंग है, और जैसे जैसे जो राइटर है वो इसके लेटेस्ट चैप्टर्स को लिखेगा या फिर अपलोड करेगा, मैं वैसे वैसे उसके लेटेस्ट चैप्टर्स को एक्सप्लेन कर दिया करूंगा। एंड इस चैप्टर के एंड के अंदर राइटर ने एक स्पॉइलर दे के रखा है जिसके अंदर उसने बताया है कि आगे जो लिन हाओ है वो इंजर्ड रहेगा एंड जो लू फैंग जो कि एक ढोंग कर रहा है काफी ज्यादा पावरफुल बनने का, वो इस चीज के अंदर सक्सेसफुल रहेगा। अब ये कैसे और किस तरीके से होने वाला है ये तो हमें आगे जाके पता चलेगा। सो होप करता हूँ कि आपको ये आज का चैप्टर पसंद आया होगा। एंड इसके बाद कोई भी नेक्स्ट चैप्टर मत लिखना Swallow Star का, क्योंकि जब भी नेक्स्ट चैप्टर आएगा तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर कोई बता देना कमेंट करके कि भाई नेक्स्ट चैप्टर आ चुका है, आप एक्सप्लेन कर दो, अगर मेरी नज़र नहीं पड़ती है तो। वैसे तो मेरी नज़र रहेगी इस नोवेल की तरफ कि अगला जो भी नया चैप्टर इसके अंदर ऐड हो वगैरह होगा तो मैं ध्यान दूंगा, बट स्टिल अगर मेरी नज़र से कोई चैप्टर छूट जाता है तो आप लोग मैसेज करके बता देना। सो चलो फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय, गुड नाइट।